तो पहला पॉइंट आ जाता है, पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किसने दिया था सबसे पहली बात? तो डाल्टन ने दिया था। इनके अनुसार क्या है कि पदार्थ जो होता है वो छोटे-छोटे अविभाज्य कणों से मिलकर बनता है, जिसे हम क्या कहते हैं? परमाणु। ठीक है, याद रखिएगा। तो परमाणु सिद्धांत किसने दिया था? डाल्टन ने दिया था। इन्होंने क्या कहा था? पदार्थ छोटे-छोटे अविभाज्य कणों से मिलकर बना होता है, जिन्हें हम क्या कहते हैं? परमाणु कहते हैं। ठीक है, फिर आता है नेक्स्ट पॉइंट, दो न्यूट्रॉनों के बीच आकर्षण बल कितने होते हैं, कैसे होते हैं? ये एक गुरुत्व गुरुत्वीय बल होता है और एक नाभिकीय बल होता है। ठीक है, तो दो न्यूट्रॉनों के बीच में जो आकर्षण बल होता है वो एक गुरुत्वीय बल होता है, दूसरा नाभिकीय बल होता है। ठीक है, फिर चलते हैं आगे। नेक्स्ट आता है इलेक्ट्रॉन एक ऋण आवेशित कण होता है। कैसा होता है इलेक्ट्रॉन? ये ऋणावेशित कण होता है और इसकी खोज किसने की थी? थॉम्सन ने की थी। ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन की बात हो गई। फिर आता है प्रोटॉन की। तो प्रोटॉन क्या होता है? ये धनावेशित होता है। क्या होता है? धनावेशित होता है। और इसकी खोज किसने की थी? इसकी खोज रदरफोर्ड ने की थी। ठीक है, इलेक्ट्रॉन हो गया, प्रोटॉन हो गया। ऐसे ही आता है एक न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन जो होता है इसमें कोई भी आवेश नहीं होता है, ना ये धनावेशित होता है ना ये ऋण आवेशित होता है। तो क्या होता है ये? ये उदासीन होता है। इसकी खोज किसने की थी? तो इसकी खोज की थी चैडविक ने। किसने? चैडविक ने। ठीक है, फिर नेक्स्ट पॉइंट पर बढ़ते हैं तो कैथोड किरण आ जाती है। कैथोड किरण जो होती है वो इलेक्ट्रॉनों की धाराएँ होती हैं। जो कैथोड होती हैं वो इलेक्ट्रॉन की धाराएँ होती हैं, मतलब कैथोड जो होता है वो निगेटिव होता है। ठीक है, एनोड जो होता है वो पॉजिटिव होता है। समझ गए? चलिए आगे बढ़ते हैं। आता है सम, सर्वाधिक वैद्युत ऋणात्मक तत्व कौन सा है? तो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा जाता है, फ्लोरीन है। क्या है? वैद्युत ऋणात्मक तत्व कौन सा है? फ्लोरीन है। जबकि जो सर्वाधिक वैद्युत धनात्मक तत्व है वो कौन है? ये फ्रांसियम है। फ्रांसियम सबसे ज्यादा वैद्युत धनात्मक तत्व है और सबसे ऋणात्मक की बात करेगा तो फ्लोरीन है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। किसी तत्व के रासायनिक गुण नाभिक के बाहर विचरण करने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या द्वारा तय होता है। समझ गए? चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर देखिए ऊपर हम बता चुके हैं न्यूट्रॉन की खोज किसने की है, तो ये जे जे चैडविक ने की है। कब की थी? 1932 में। ये याद नहीं रखना है, इसको याद रखिए। ठीक है, फिर आता है न्यूट्रॉन एक क्या है? उदासीन कण है। कैसा है न्यूट्रॉन? उदासीन कण है, ऊपर बता चुके हैं। न्यूट्रॉन का द्रव्यमान जो होता है वो हाइड्रोजन परमाणु के द्रव्यमान के लगभग बराबर होता है। मतलब बोल रहा है जो न्यूट्रॉन का कण होता है, जो द्रव्यमान होता है इसका, इसका जो द्रव्यमान होता है वो हाइड्रोजन के बराबर होता है। क्या होता है न्यूट्रॉन जो होता है, ये एन टू लिख दिया, नाइट्रोजन लिख दिया हमने तो।
ये जो न्यूट्रॉन का कण होता है वो किसके बराबर होता है? ये हाइड्रोजन परमाणु के द्रव्यमान के बराबर होता है, ठीक है। फिर आता है वे तत्व जिनके प्रोटॉनों की संख्या या परमाणु क्रमांक समान होते हैं और न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न होती है, उसे क्या कहते हैं? समस्थानिक। बहुत इंपॉर्टेंट है, समझिएगा। जिनके प्रोटॉनों की संख्या या फिर परमाणु क्रमांक समान होते हैं और न्यूट्रॉन भिन्न होते हैं, मतलब कुल मिलाकर समस्थानिक में ये होता है कि न्यूट्रॉन की संख्या जो होती है वो भिन्न होती है, ठीक है। न्यूट्रॉन की संख्या जिसमें भिन्न हो जाए वो समस्थानिक हो जाता है, ठीक है। फिर आता है परमाणु का संगठन करने वाले तीन मौलिक कण कौन-कौन से हैं? तीन मौलिक कण कौन-कौन से हैं? तो ये इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन हैं, ठीक है। ऊपर पढ़ चुके हैं हम इसके बारे में। आगे यहाँ पर केवल पॉइंट वाइज ही चलेंगे, जो एग्जाम में फंसने वाले होंगे, सीधे सीधे फंसने वाले होंगे, उन्हीं की बात होगी, ठीक है। आ, आगे आता है इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? जे जे थॉम्सन ने की थी और ये कैथोड किरणों में की थी। किसमें? कैथोड किरणों में। और प्रोटॉन की खोज किसने की थी? रदरफोर्ड ने, बात हो चुकी है। आगे प्रोटॉन एक धनावेशित कण है, जबकि इलेक्ट्रॉन क्या है? ऋणावेशित कण है, देख चुके हैं हम। किसी परमाणु के नाभिक में उपस्थित न्यूट्रॉनों की संख्या तथा प्रोटॉनों की संख्या का योग उनकी द्रव्यमान संख्या के बराबर होता है। तो याद रखिएगा, प्रोटॉनों की संख्या प्लस न्यूट्रॉनों की संख्या किसके बराबर होती है? उनके द्रव्यमान संख्या के योग के बराबर होती है, ठीक है। मतलब इनका जो योग होता है वो द्रव्यमान संख्या के बराबर होता है। आगे आता है नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या का परमाणु क्रमांक कहते हैं। मतलब नाभिक में जितने भी प्रोटॉन उपस्थित होते हैं उसी को हम परमाणु क्रमांक कहते हैं, ठीक है। नाभिक में उपस्थित होता है प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन होता है और इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो कक्षा के चारों ओर ऐसे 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 घूमते रहते हैं। तो ये जो P plus N होता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ये दोनों मिलकर क्या कहलाते हैं? परमाणु क्रमांक कहलाते हैं। और यही दोनों मिलकर जब इनका योग कर दिया जाता है तो क्या बन जाता है? यही हमारा द्रव्यमान संख्या बन जाती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अमोनिया एक तीक्ष्ण गंध वाली रंगहीन गैस है। कैसी है ये? रंगहीन गैस है। तो पूछा जाता है कि अमोनिया कैसी गैस है, तो ये एक रंगहीन गैस, गै, मतलब गैस है और ये जल में अतिविलेय होती है, ठीक है। तो जल में अतिविलेय होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अमोनियम हाइड्रोक्साइड अमोनिया का जलीय विलयन है जो कि क्षारीय होता है। क्या होता है? अमोनियम हाइड्रोक्साइड जो होता है वो क्या होता है? क्षारीय होता है। यह लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है। तो क्या कर देता है? लाल लिटमस को नीला कर देता है। कौन? Ammonium hydroxide. ये, ये कैसा है? ये क्षारीय होता है। आगे बढ़ते हैं, एल्यूमिनियम मुक्त अवस्था में पाया जाता है। तो देखिए मुक्त अवस्था में क्या पाया जाता है? एल्यूमिनियम पाया जाता है, सोना पाया जाता है। अभी देखिए आगे भी मिलेगा, ठीक है।
तो आता है एल्यूमिनियम के मुख्य खनिज कौन कौन से हैं? बहुत इंपॉर्टेंट है। बाक्साइट है, फेल्सपार भी है एल्यूमिनियम का और क्रोमोलाइट भी है। तो बाक्साइट, फेल्सपार और क्रोमोलाइट, ठीक है, ये सब किसके हैं? ये एल्यूमिनियम के हैं। फिर आता है पीतल, तांबा और जिंक का मिश्रित रूप है। पीतल, अच्छा ये पीतल का है बोल रहा है, ठीक है, बोल रहा है कि पीतल जो है किसका किसका मिश्रित रूप है, तो ये तांबा का है प्लस जिंक का है। किसका किसका है? तांबा का है और जिंक का है। इसकी ट्रिक याद करिए, ताज पी, ताज पी, तो ता से हो गया तांबा, तांबा किससे मिलकर बनता, सॉरी अरे क्या बोल रहे हैं, हाँ ता से हो गया तांबा और जा से हो गया जिंक, ये जब दोनों मिल जाते हैं तो क्या बनाते हैं? पी, पी मतलब पीतल, ताज पी, ठीक है, याद हो गया। आगे बढ़ते हैं, इसमें तांबा और जिंक का अनुपात गुण के अनुसार पर आधार पर अलग अलग रहता है, इसी में बोल रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तांबा मुक्त तथा संयुक्त दोनों अवस्था में होता है। याद रखिएगा एल्यूमिनियम जो है ये मुक्त अवस्था में होता है, लेकिन जो तांबा है ये मुक्त में भी होता है और ये संयुक्त दोनों अवस्था में हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, तांबा का शोधन विद्युत अपघटनीय परिष्करण द्वारा किया जाता है। फिर है हीलियम का गलनांक सबसे कम होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। किसका गलनांक सबसे कम होता है? तो हीलियम का गलनांक जो है वो सबसे कम होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, मरकरी जिसे हम पारा बोलते हैं, अन्य धातुओं के साथ क्रिया करके क्या बनाती है? ये धातु अमलगम बनाती है। तो क्वेश्चन आता है कि धातु अमलगम किसका किसका मिश्रित रूप होता है? तो पारा के साथ अगर हम किसी धातु को क्रिया करा देंगे तो क्या बन जाता है? धातु अमलगम बन जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए फास्ट चलेंगे, स्लो नहीं चलेंगे, और जितना पढ़ेंगे बिल्कुल सॉलिड पढ़ेंगे, एग्जाम में फंसने वाला होगा। आता है जंग लोहे के संक्षारण में, क्या बोल रहा है? जंग लोहे के संक्षारण में अहम भूमिका निभाता है। ऐसा जल जिसमें नमक उपस्थित रहता है उससे जैसे समुद्र जल में लोहे में शीघ्र जंग लग जाती है। तो देखिए क्या बोल रहा है, जंग लोहे के संक्षारण में अहम भूमिका निभाता है। ऐसा जल जिसमें नमक सबसे ज़्यादा उपस्थित होता है वो जैसे लोहे के अगर, लोहे में अगर वो लग जाए तो पता है बहुत जल्दी जंग पकड़ लेता है, यही बोल रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, लोहे में जंग लगना एक कैसी प्रक्रिया है? ये एक रासायनिक प्रक्रिया है। लोहे पर जंग लगने से लोहे का भार बढ़ जाता है, बहुत पूछा जाता है, लोहे में अगर जंग लग गया तो क्या होता है, उसके भार में परिवर्तन बढ़ जाता है। आगे बढ़ते हैं, सोने की शुद्धता किससे नापते हैं? कैरेट से नापते हैं। फिर आता है 24 कैरेट का सोना सबसे शुद्ध सोना होता है, ठीक है, 24 कैरेट का सोना जो होता है वो शुद्ध सोना होता है। फिर आता है 18 कैरेट सोने में शुद्ध स्वर्ण का प्रतिशत कैसे निकालते हैं? तो देखिए कैसे, देखिए ये क्वेश्चन जो है शायद पिछले किसी एग्जाम में पूछा गया है, ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा कि जितने कैरेट का सोना बोला जाता है उसमें बटे चौबीस का भाग दे देते हैं, क्योंकि चौबीस का सो, शुद्ध सोना होता है, ठीक है। अठारह कैरेट में पूछा है, अठारह ऊपर रख लिया, होता कितना है टोटल, चौबीस होता है। अब परसेंटेज निकालना है तो गुणे का सौ कर दीजिए, बस इसको जब सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, सेवेंटी फाइव आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो अगर शुद्ध सोने का प्रतिशत निकालना है, अगर जैसे अठारह कैरेट की जगह कोई भी कैरेट दे दे, जैसे बीस कैरेट दे दे तो बीस बटे चौबीस गुणे सौ कर देंगे, ठीक है। ऐसे करके निकाल सकते हैं हम शुद्ध सोने का प्रतिशत, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। लोहे की चादर पर जस्ते की परत चढ़ाना यशद लेपन मतलब गैल्वनाइजेशन कहलाता है। तो पूछा जाता है गैल्वनाइजेशन क्या होता है, तो लोहे की जब चादर पर हम जस्ते की परत चढ़ा देते हैं तो उसको हम गैल्वनाइजेशन कहते हैं, ठीक है। और जिंक की परत पर चढ़े लोहे को गैल्वनीकृत लोहा कहते हैं, ठीक है। जिंक की परत जब हम चढ़ा देते हैं उसे ही जस्ता बोलते हैं, तो फिर उसको क्या कहते हैं, उस लोहे को गैल्वेनिक मतलब गैल्वनीकृत लोहा कहते हैं। समझ गए। आगे बढ़ते हैं। कांच कैसा है, ये एक अक्रिस्टलीय ठोस पदार्थ है। कांच कैसा है, ये अक्रिस्टलीय ठोस पदार्थ है। फिर आगे बढ़ते हैं। आयरन को जंग से बचाने के लिए क्या करते हैं, उसमें पेंट करते हैं, ग्रीस लगाते हैं और जस्ता चढ़ा देते हैं, जिसे हमने अभी ऊपर गैल्वनाइजेशन देखा है, ठीक है। बहुत पूछे जाते हैं ये क्वेश्चन, ठीक है। तो सारे पॉइंट बिल्कुल से माइंड में सेट कर लीजिए। ये बहुत पूछा जाता है, कांच कैसा है, ये अक्रिस्टलीय ठोस है, ठीक है। फिर आता है मुद्रा धातुओं की वैद्युत चालकता धातुओं में सबसे उच्च होती है। तो मुद्रा धातु जो होती है उसकी वैद्युत चालकता सबसे उच्च होती है। फिर नेक्स्ट पॉइंट पर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट आता है सिल्वर, जिसे हम चांदी कहते हैं, इसकी वैद्युत चालकता ऊष्मा चालकता तत्वों में सबसे उच्च होती है, ठीक है। बहुत ये वाला क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। चांदी की जो वैद्युत चालकता होती है और ऊष्मा चालकता दोनों, वैद्युत हो या फिर ऊष्मा हो, दम से इसमें उच्च होती है, ठीक है। फिर आता है वैद्युत चालकता का क्रम क्या है, तो चांदी में सबसे ज्यादा होती है। ये, ये क्रम याद कर लीजिए, बहुत पूछा जाता है। देखिए ये यूपी टेट हो, सुपर टेट हो, पैट परीक्षा हो, यूपीएसआई हो, जिसमें जिसमें साइंस पूछी जाती है उसके लिए रामबाण सीरीज है। बार बार बोल रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज है, बिल्कुल इन क्वेश्चंस को छोड़िएगा मत, ठीक है। जितने पॉइंट बनते हैं सारे के सारे आपको इस क्लास में मिल जाएंगे, ठीक है। पूरी एक वीडियो होगी और कंप्लीट केमिस्ट्री पूरी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। इसी तरह हम फिजिक्स की बनाएंगे, इसी की तरह हम बायो की बनाएंगे, ठीक है। तो पूरी कंप्लीट आपको मिल जाएगी एक एक वीडियो में तीनों, ठीक है। तो चलिए आज ये कंप्लीट करते हैं। पहला होता है चांदी, फिर होता है तांबा, फिर एल्यूमिनियम आता है, फिर इस्पात आता है। तो पहले चांदी, फिर तांबा, फिर आता है एल्यूमिनियम, इस्पात, ठीक है। इसकी एक ट्रिक है, मैं आपको बता देती हूँ। चत चत एई। क्या है? चत एई, चत एई। तो चा है चांदी, ता है तांबा, ए है एल्यूमिनियम, ए ई है इस्पात। ठीक है, फिर आता है कांसा, किससे बनता है? टिन और तांबा से मिलकर बनता है। तो कांसा किससे बनता है? टिन और तांबा से। तो इसको कैसे याद रखना है? काटना। कैसे याद रखना है? कातन, एक सेकेंड, हाँ कातना। तो का से हो गया का, कांसा, ता से हो गया, सॉरी काटता, काटता है, सॉरी हम उल्टा बोल गए हैं, काटना नहीं काटता। <clears throat> इसको याद रखना है काटता से। का से हो गया कांसा, टा से हो गया टिन, ता से हो गया तांबा। तो कांसा किससे बनता है? किससे बनता है? तो तांबा और टिन से। ठीक है, समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं। कांसे का उपयोग किसमें होता है? ये बर्तन या मूर्तियां बनाने में। आगे स्टील में लगभग अंठानवे प्रतिशत आयरन होता है और एक से डेढ़ प्रतिशत कार्बन होता है। बहुत पूछा जाता है स्टील किस किस से मिलकर बनता है, तो ये आयरन और कार्बन से मिलकर। आयरन की मात्रा कितनी होती है? अंठानवे प्रतिशत, और लगभग एक से डेढ़ परसेंट जो होती है वो कार्बन होती है। फिर आता है लोहे का सबसे शुद्ध वाणिज्यिक रूप क्या होता है? ये पिटवा लोहा होता है। जो पिटवा लोहा होता है वो सबसे शुद्ध लोहा होता है। ठीक है, यहाँ तक समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं। फिर आता है पिटवा लोहा लोहे का सबसे शुद्ध रूप है। इसमें कार्बन की मात्रा स्टील से भी कम होती है। इसमें जो कार्बन की मात्रा होती है ना, बहुत बिल्कुल जीरो, मतलब जीरो तो नहीं कहेंगे लेकिन जीरो से थोड़ी सी ज़्यादा होती है। ठीक है, फिर आता है कोयले की गुणवत्ता का निर्धारण उसमें निहित कार्बन के अनुसार अनुपात पर करते हैं। जितनी उसमें कार्बन ज़्यादा होगी उतना ही अच्छा कोयला होगा। ठीक है, लिग्नाइट को क्या कहते हैं? भूरा कोयला कहते हैं। विद्युत चुंबक के रूप में लोहा, स्टील, निकेल, कोबाल्ट इन सब का प्रयोग करते हैं। तो विद्युत चुंबक में किसका किसका? लोहा, स्टील, निकल, कोबाल्ट इन सब का प्रयोग करते हैं। फिर आता है तांबा का प्रयोग विद्युत चुंबक के रूप में नहीं किया जा सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट। तांबा का प्रयोग जो है वो विद्युत चुंबक के रूप में नहीं किया जाता है। ठीक है, और किसके रूप में किया जाता है ये हमने देख लिया है। आगे बढ़ते हैं, पोर्टलैंड सीमेंट, सॉरी हाँ पोर्टलैंड सीमेंट में जिप्सम मिलाने से सीमेंट की उत्कृष्टता बढ़ जाती है। ठीक है, मतलब उसमें दृढ़ता आ जाती है। ठीक है, तो जिप्सम को अगर हम सीमेंट में मिला देंगे तो उससे जो होती है सीमेंट में दृढ़ता आ जाती है। ठीक है, आगे आता है सीमेंट की खोज किसने की थी? जोसेफ एस्पिडिन ने की थी। कब की थी ये नहीं पढ़ना। सीमेंट का रंग ब्रिटिश तट पर पोर्टलैंड के द्वीप पर उत्खनित पत्थर के समान होने के कारण उन्होंने इसका नाम क्या दिया है? पोर्टलैंड सीमेंट दिया है। क्या दिया है नाम? पोर्टलैंड सीमेंट दिया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
पोर्टलैंड सीमेंट में 35% फ्लाई ऐश पाया जाता है, जो वातावरणीय प्रदूषण उत्पन्न करता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, बिजली की आगे देखते हैं। आगे आता है बिजली की स्त्री में अभ्रक के ऊपर नाइक्रोम का तार लिपटा हुआ रहता है। तो देखिए जो बिजली की जो ये होते हैं स्त्री, इसमें अभ्रक के ऊपर नाइक्रोम का तार लिपटा होता है, बहुत पूछा जाता है। ठीक है, आगे आता है अभ्रक एक अच्छा प्रतिरोधी होता है, बहुत पूछा जाता है ये अभ्रक क्या है, एक अच्छा प्रतिरोधी है और ये ऊंचे ताप पर भी नहीं पिघलता है। कौन? अभ्रक जो है ये ऊंचे ताप पर भी नहीं पिघलता है, समझ गए। आगे आता है जब नाइक्रोम के तार में धारा प्रवाहित की जाती है तो वह गर्म हो जाती है, जिससे आवरण भी गर्म हो जाता है, जो कपड़े को प्रेस कर देता है। समझे? जो तो क्या बोल रहा है, नाइक्रोम के तार में जब धारा प्रवाहित की जाती है तो वह गर्म हो जाता है, जिससे आवरण भी गर्म हो जाता है, जो कपड़े को प्रेस कर देता है। ठीक है, तो प्रेस में जो लगा होता है तार वो कौन सा होता है, वो नाइक्रोम का तार होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ये बहुत पूछा जाता है एक्वारेजिया, बिल्कुल से रट लीजिए। एक्वारेजिया किससे किससे मिलकर बनता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और एच एन ओ थ्री नाइट्रिक अम्ल। ठीक है, तो नाइट्रिक अम्ल और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल मिलकर क्या बनता है, ये एक्वारेजिया बनता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ग्रेफाइट को पेंसिल बनाने में प्रयुक्त किया जाता है, यह कार्बन का अपर रूप होता है, इंपॉर्टेंट है। आगे अग्निशमन वस्त्र जो है वो किससे बनते हैं, ये एस्बेस्टास से बनते हैं। जो अग्निशमन यंत्र बनता है वो किससे बनता है, एस्बेस्टास से। ठीक है, आगे स्वर्ण एक्वारेजिया में घुल जाता है, जो सोना होता है वो किसमें घुल जाता है, ये एक्वारेजिया में। और किससे किससे बनता है ये एक्वारेजिया, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल प्लस नाइट्रिक अम्ल, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर आता है चांदी, तांबा, एल्यूमिनियम, इस्पात, स्वर्ण, ऐसी धातुएं हैं जो प्रकृति में सदैव मुक्त अवस्था में पाई जाती हैं। कैसे पाई जाती हैं, मुक्त अवस्था में। आगे आता है टांका, जिसे हम सोल्डर कहते हैं, ये किससे किससे बनता है, तो ये सीसा और टिन से मिलकर बनता है। क्या, सोल्डर। इसको याद करने की ट्रिक क्या है, आपके घर पे सीसा लगा है, आप गए ढूंढ, मतलब घूमते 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 गए, सीसा में भिड़ गए, तो क्या हुआ, टन्न बोला सीसा। सीसा कैसे बोला, टन्न बोला। तो क्या हुआ, सीसा टंगा था, सीसा लगा था, वहां पर गए और हम जैसे ही गए उसमें हम भिड़ गए, तो क्या हुआ, टन्न बोला। ठीक है, टिन्न बोला और हम भिड़े तो क्या हमारे कहाँ पर लग गया, शोल्डर में लग गया, मतलब हमारे कंधे पर लग गया। तो सीसा किस, जो शोल्डर बना है वो किससे बना है, वो सीसा और टिन से बना है। ठीक है, याद करने की ट्रिक है।
आगे क्विक सिल्वर का रासायनिक नाम क्या है? तो पारा को ही कहते हैं क्विक सिल्वर, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। आता है कार्बन का सबसे कठोरतम रूप क्या है? हीरा बहुत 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 बार पूछा जाता है। आता है पायस एक द्रव में द्रव का कोलाइडी निकाय है, जैसे दूध, पायसीकृत तेल, ये सब किसके आते हैं? तो ये पायस से संबंधित हैं। फिर आता है गहरे समुद्र में गोताखोरी के समय गोताखोर कौन सी जो गैस है किसका यूज करते हैं? तो ये ऑक्सीजन और हीलियम का करते हैं। किसका किसका? ऑक्सीजन के साथ वो हीलियम को साथ में लेकर जाते हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट आता है मैग्नीशियम को डॉव विधि द्वारा समुद्र के लवण M G C L two into six H two O द्वारा निष्कासित किया जाता है। तो क्या बोल रहा है, मैग्नीशियम को किस विधि के द्वारा समुद्र के लवण से निष्कासित करते हैं? तो ये डॉव विधि द्वारा। ये इतना याद रखिए कि डॉव विधि को किसमें यूज करते हैं? मैग्नीशियम में। आता है समुद्र के जल का शोधन करने के लिए सामान्य रूप से आसवन विधि का प्रयोग करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, समुद्र के जल को अगर हम शोधन करेंगे तो किस विधि से? डेस्टिलेशन, जिसे हम आसवन कहते हैं। ठीक है, फिर आता है साधारण फिटकरी। फिटकरी का सूत्र बहुत पूछा जाता है, तो ये देख लीजिए, K two S O four into A L two S O four का whole thrice into twenty four H two O, ये किसका सूत्र है? ये फिटकरी का है। इसका ये भी देख लीजिए, हिंदी में भी कभी कभी दे देता है, तो पोटेशियम एल्यूमिनियम सल्फेट है। ठीक है, फिर आता है फिटकरी जो होती है वो रक्त स्राव को रोक देती है। इसका कारण क्या है? इसका कारण स्कंदन होता है, जिसे हम कोगुलेशन बोलते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्रिस्टलीकरण विधि ठोस पदार्थों के शोधन में प्रयुक्त होती है। तो क्रिस्टलीकरण विधि क्या होती है? ये ठोस पदार्थों के शोधन में प्रयुक्त होती है। फिर आता है आसुत जल। जल का सबसे शुद्धतम रूप होता है। आसुत जल जो होता है वो सबसे शुद्धतम रूप होता है, जबकि वायु विभिन्न गैसों का समांगी मिश्रण है। आगे अल्कोहल जल मिश्रण से जल को आसवन द्वारा अलग किया जाता है। मतलब उसमें दे देगा अल्कोहल को, अल्कोहल में अगर हमने पानी मिला दिया है तो अब इनको अलग करना है तो किस विधि से अलग करेंगे? तो ये इसी विधि से, किससे? आसवन विधि से। बहुत इंपॉर्टेंट है सारे के सारे पॉइंट, अच्छे से सुनते जाइएगा, किसी को भी ऐसी हवा में मत उड़ा दीजिएगा। आगे, सर्वप्रथम नीदरलैंड में अठारह सौ तिरानवे में ओजोन का प्रयोग जल के उपचार में किया गया था। बहुत इंपॉर्टेंट है, ओजोन का सबसे पहले प्रयोग किसके उपचार में किया गया था? तो ये जल के उपचार में किया गया था। ठीक है, आता है ओजोन का प्रयोग जल उपचार में विसंक्रमण और ऑक्सीकरण के लिए किया जाता है। किसके लिए? विसंक्रमण और ऑक्सीकरण के लिए। आगे, ग्लूकोज हेक्सोज शर्करा का एक प्रकार है। ग्लूकोज को डेक्सट्रोज या ग्रेप शुगर भी कहते हैं। तो बहुत पूछा जाता है ग्रेप शुगर किसको कहते हैं? तो ये ग्लूकोज को कहते हैं। किसको? ग्रेप शुगर किसको कहते हैं? ग्लूकोज को। डेक्सट्रोज शुगर किसको कहते हैं? ये भी ग्लूकोज को। और हेक्सोज शर्करा ये भी ग्लूकोज को, ग्लूकोज का ही एक प्रकार है। आगे, ग्लूकोज का आणविक सूत्र क्या होता है? C six H twelve O six. शुष्क बर्फ का सूत्र क्या होता है? तो सी ओ टू होता है, जिसे हम कार्बन डाइऑक्साइड बोलते हैं। ठीक है, यह गैस अग्निशमन में प्रयोग होती है। कौन सी? ये कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, अभी हमने ऊपर पढ़ा है अग्निशमन यंत्र के बारे में, कुछ पढ़ा है ना अभी, करिए फास्ट कमेंट, क्या पढ़ा था। आगे आता है, जिस जल में साबुन घुलने पर झाग देता है उसे क्या कहते हैं? मृदु जल। जिसमें झाग देता है मृदु जल, तथा जिसमें साबुन नहीं घुलता है अथवा झाग नहीं देता है उसे कठोर जल कहते हैं। आगे, आग को बुझाने, आग को बुझाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड गैस का प्रयोग किया जाता है। यह जलने में सहायक नहीं होती है। यह जलने में सहायक नहीं होती है। और जलने में सहायक कौन होती है? ऑक्सीजन गैस जो होती है वो जलने में सहायक होती है, जबकि कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है वो जलने में सहायक नहीं होती, इसीलिए आग बुझाने के लिए इसका यूज होता है। आगे, रासायनिक दृष्टि से चूने के पानी को कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कहते हैं। चूने के पानी को क्या कहते हैं? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, जिसका सूत्र क्या होता है? सी ए ओ एच। देखिए, जो चूने का सूत्र होता है वो होता है सी ए ओ, ठीक है, सी ए ओ होता है। अब अगर हमें चूने का पानी बनाना है तो इसी में अगर हम पानी मिला देंगे एच टू ओ, तो ये क्या बन जाएगा? ये दोनों मिलकर क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा। क्या बन जाएगा? ये सी ए ओ एच का होल ट्वाइज। इसी को हम चूने का पानी बोल देते हैं। ठीक है, समझ गए। आगे बढ़ते हैं, वनस्पति तेलों को आगे ऐसे करते देख लेते हैं। हाँ, आता है वनस्पति तेलों को हाइड्रोजन गैस के साथ निकिल की उपस्थिति में संतृप्त वसाओं के परिवर्तित किया जाता है। इस क्रिया को क्या कहते हैं? हाइड्रोजनीकरण। इतना नहीं आएगा एग्जाम में। आगे, जिन ग्लिसराइडों का गलनांक 20 डिग्री सेल्सियस से कम होता है वो तेल कहलाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से समझिएगा। जिनका गलनांक 20 डिग्री सेल्सियस से कम होगा वो क्या होंगे? तेल कहलाएँगे। और जिनका गलनांक 20 डिग्री सेल्सियस से ऊपर होता है वो क्या कहलाते हैं? वसा। तो देखिए बहुत अच्छे से समझिए, 20 डिग्री सेल्सियस से जो कम होंगे वो तेल होंगे, 20 डिग्री सेल्सियस से जो ज़्यादा होंगे वो वसा कहलाएँगे। ठीक है, आगे रासायनिक दृष्टि से ब्लीचिंग पाउडर का सूत्र क्या होता है? बहुत पूछा जाता है, C A O C L two होता है। तो ब्लीचिंग पाउडर का सूत्र क्या होता है? C A O C L two होता है और कैल्शियम हाइपोक्लोराइट इसी को कहते हैं। ठीक है, इसी को हम विरंजक चूर्ण भी बोलते हैं, ब्लीचिंग पाउडर को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ब्लीचिंग पाउडर का प्रयोग क्लोरोफॉर्म तथा क्लोरीन गैस बनाने में किया जाता है। किसमें? क्लोरोफॉर्म और क्लोरीन गैस बनाने में करते हैं। फिर क्षारीय मिट्टी में जिप्सम का प्रयोग करके उसमें फसल उगाने में उपयुक्त किया जाता है। जिप्सम का प्रयोग किसमें? क्षारीय मिट्टी में अगर हम मिला देते हैं तो उससे फसल उगने का प्रावधान हो जाता है। फिर आता है किसी भी ईंधन की गुणवत्ता की माप उसकी ऑक्टेन संख्या से की जाती है। ईंधन की अगर गुणवत्ता निकालनी है तो किससे? ऑक्टेन संख्या से। बहुत बार पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा।
आता है एलपीजी किसका किसका मिश्रण है? तो ये ब्यूटेन का है और प्रोपेन का है। किसका किसका है? ब्यूटेन और प्रोपेन का है। और एलपीजी के मुख्य अवयव कौन से हैं? ये ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन, ये इसके क्या हैं? अवयव हैं। ठीक है, समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं। प्राकृतिक गैस में मीथेन गैस होती है जो अपेक्षाकृत हल्की होती है। पाइप्ड प्राकृतिक गैस, पाइप्ड प्राकृतिक गैस का मुख्यतः प्रयोग क्या होता है? भोजन बनाने के लिए तथा घरों में प्रयुक्त होने वाले गीजरों में प्रयुक्त होता है। ठीक है, तो पाइप्ड नेचुरल गैस का उपयोग कहाँ होता है? खाना बनाने में और गीजरों में। रॉकेट के ईंधन में, रॉकेट में ईंधन के रूप में क्या होता है? हाइड्रोजन और द्रव ऑक्सीजन का प्रयोग किया जाता है। किसका किसका? हाइड्रोजन का और ऑक्सीजन का। फिर नेक्स्ट पॉइंट आता है, पेट्रोल से लगी आग को बुझाने में जल प्रभावी नहीं होता है। पेट्रोल से जब आग लग जाती है तो जल प्रभावी नहीं होता है, क्योंकि जल और पेट्रोल एक दूसरे में अमिश्रणीय है। ठीक है, पेट्रोल ऊपरी परत बनाता है और अतः जलता जाता है। ठीक है, पेट्रोल से लगी आग को बुझाने के लिए किसका? फोम प्रकार के अभिशामक का प्रयोग करते हैं। तो किसका, किस तरह के अभिशामक का? तो ये फोम प्रकार के अभिशामक का प्रयोग करते हैं जब पेट्रोल से आग लग जाती है। फिर आता है रेयान को कृत्रिम सिल्क कहते हैं। क्या कहते हैं? रेयान को कृत्रिम सिल्क कहते हैं। और रेयान एक पॉलीसैकेराइड है। रेयान क्या है? एक पॉलीसैकेराइड है। ठीक है, फिर नेक्स्ट पॉइंट आता है, पॉलीथीन एक पॉलीमर है जिसे बहुलक कहते हैं, जिसका मोनोमर क्या होता है? एथिलीन। बहुत पूछा जाता है। ठीक है, एथिलीन होता है और सूत्र क्या है? C S two double bond C S two. फिर है बहुलक या पॉलीमर बहुत अधिक अणु मात्रा वाला कार्बनिक यौगिक होता है। क्या पॉलीमर जो होते हैं ये अणु मतलब बहुत सारे अणु मात्रा वाले कार्बनिक यौगिक होते हैं। ठीक है, इनमें श्रृंखला बनती ही चली जाती है। आगे व्यापारिक वैसलीन पेट्रोलियम द्वारा निकाला जाता है। जो वैसलीन होती है वो किसके द्वारा निकलती है? ये पेट्रोलियम से निकलती है। ठीक है, आता है हाइड्रोकार्बन का प्राकृतिक स्रोत क्या है? ये जीव भार है। हाइड्रोकार्बन का प्राकृतिक स्रोत क्या है? ये जीव भार है। ठीक है, आगे आता है टेरिलीन न्यूनतम ज्वलनशील रेशा फाइबर है। क्या है? टेरिलीन जो है वो न्यूनतम ज्वलनशील रेशा फाइबर है। आगे वाणिज्य में कृत्रिम रेशा को क्या कहते हैं? टेरिलीन कहते हैं। टेरिलीन क्या है? ये कृत्रिम रेशा है और ये न्यूनतम ज्वलनशील रेशा है, मतलब इसमें आग नहीं पकड़ती है, न्यूनतम ज्वलनशील है।
आगे छह, बहुत इंपॉर्टेंट है, 6 अगस्त 1945 को अमेरिकी वायुसेना ने जापान के हिरोशिमा पर परमाणु बम लिटिल बॉय गिराया था। ठीक है, आगे चॉकलेट स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकते हैं क्योंकि उसमें कैडमियम और लेड की मात्रा अधिक होती है। तो चॉकलेट खाने वालों ध्यान दीजिए, क्या क्या होता है उसमें, कैडमियम और सीसा। आगे नाभिकीय ऊर्जा ऐसी ऊर्जा है जो प्रत्येक परमाणु में अंतर्निहित होती है। ठीक है, सभी मौजूदा नाभिकीय ऊर्जा संयंत्रों में विखंडन का प्रयोग होता है। विखंडन का प्रयोग किसमें, नाभिकीय ऊर्जा में। हाँ, परमाणु रिएक्टरों में प्रयुक्त ईंधन क्या होता है, ये यूरेनियम होता है। आगे बढ़ते हैं, परमाणु रिएक्टर के अंदर यूरेनियम परमाणु नियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया द्वारा विखंडित होते हैं। बहुत पूछा जाता है, श्रृंखला नियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया द्वारा विखंडन किसके द्वारा होता है, तो ये यूरेनियम परमाणु के द्वारा। ठीक है, आगे मंदक के रूप में न्यूट्रॉनों की गति को मंद करता है। जो मंदक होता है वो न्यूट्रॉनों की गति को मंद कर देता है। भारी जल क्या है, ये ग्रेफाइट, मतलब भारी जल, ग्रेफाइट या कैडमियम की छड़ों का प्रयोग जो है वो मंदक के रूप में करते हैं। किसका किसका, तो भारी जल, ग्रेफाइट और कैडमियम का प्रयोग जो है ये मंदक के रूप में करते हैं। और मंदक क्या करता है, ये न्यूट्रॉनों की गति को मंद कर देता है। भारी जल को सर्वोच्च सर्वोत्तम मंदक कहते हैं। तो भारी जल जो होता है उसको हम क्या कहते हैं, सर्वोत्तम मंदक कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, प्राकृतिक रेडियो एक्टिवता की खोज अठारह सौ छियानवे में फ्रांसीसी इसने किसने, बैकुरल ने की थी, इतना याद रखना है। रेडियो एक्टिवता की खोज किसने की थी, बैकुरल ने की थी, बस केवल इतना याद रखना है। ठीक है, आगे सूर्य में ऊर्जा का निरंतर जो सृजन होता है वो नाभिकीय संलयन न्यूक्लियर फ्यूजन के द्वारा होता है, ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। हाइड्रोजन बम की खो जो विकसित किया था वो किसने किया था, टेलर ने किया था। किसने, हाइड्रोजन बम को जो विकसित किया था किसने, एडवर्ड टेलर ने। आगे कार्बन चौदह का प्रयोग पुरातत्वीय महत्व की अति प्राचीन वस्तुओं की तिथि निर्धारण करने के लिए होता है। ठीक है, जैसे जैसे पहाड़ों की उम्र निकालनी है तो सी चौदह से निकाल देंगे, ये सब मतलब सी चौदह से होता है। ठीक है, आता है दिया सलाई की नोक में लाल फास्फोरस होता है। क्या होता है, लाल फास्फोरस, फास्फोरस होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे आता है मुख्य रूप से तीन प्रकार के उर्वरक होते हैं, नाइट्रोजन, फास्फेट, पोटास। इनका जो क्रम होता है ये देखिए मैंने लगा दिया है, चार दो एक होता है। ठीक है, ये एक्चुअली क्या है, ये मैं पहले पढ़ एक बार खुद से पढ़ चुकी हूँ, तो इसमें सारे कुछ टिक लगे हैं और सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने अलग से भी कुछ जो मुझे आता था पहले से वो मैं लिख देती थी जब मैं पढ़ती थी। ठीक है, तो आता है पोटास उर्वरक पोटेशियम से प्राप्त होता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस, जिसे हम क्या कहते हैं, पीओपी कहते हैं, इसका उपयोग शल्य चिकित्सा में प्लास्टर करने में और सांचे और मॉडल बनाने में, मूर्तियां एवं खिलौने इत्यादि बनाने में किया जाता है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे के सारे पॉइंट बिल्कुल से रटने वाले पॉइंट हैं, सारे के सारे रट लीजिए, इतने से ही पेपर बन जाएगा। और पीटी जो अभी अभी कुछ टाइम बाद लगा हुआ है पीटी का एग्जाम, उसके लिए ये जो मटेरियल है वो पर्याप्त है, इतने से बाहर मुझे नहीं लगता कि कहीं जाएगा। ठीक है, तो बस पढ़ते रहिए। पीएच पैमाने में कितने अंक होते हैं? जीरो से चौदह अंक होते हैं। जिस विलयन का मान सात से कम होता है वो अम्ल होता है, जैसे नींबू का रस, तथा जिसका मान सात से अधिक होता है उसे क्षार कहते हैं। ऊपर करके देख लेते हैं, ठीक है, उसका मान क्षार होता है। आगे, ऑक्सीजन एक दहन पोषक गैस है, दहन के लिए ऑक्सीजन गैस आवश्यक है और आग बुझाने के लिए ऊपर अभी पढ़ा है कार्बन डाइऑक्साइड। फिर आता है सोडियम कार्बोनेट को धावन सोडा या वॉशिंग सोडा कहते हैं। क्या? धावन सोडा या फिर वॉशिंग सोडा किसको कहते हैं? सोडियम कार्बोनेट को, Na2CO3 को। अब इसी से एक ट्रिक बना लीजिए, जब धावन सोडा को जब हम मतलब बाथरूम में जब हम बर्तन, सॉरी क्या बोल रहे हैं, जब हम बाथरूम में बर्तन धुलते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, जिससे मतलब धुलते हैं तो वो वॉशिंग सोडा हो जाता है Na2CO3। ठीक है, जब हम बाथरूम में रहते हैं, जब हम वहीं पर जाके किचन में पहुंच जाते हैं तो बाई वाला काम करने लगते हैं ना, बाई वाला हो जाता है ना, बाई खाना बनाती है, तो बस किचन में अगर इसी में बाई लगा दें, सोडियम बाई कार्बोनेट लगा दें, तो वो हो जाता है किचन वाला सोडा, मतलब खाने का सोडा हो जाता है। ठीक है, धावन सोडा में कोई बाई नहीं होती है क्योंकि हम खुद के कपड़े धुलते हैं, लेकिन किचन में काम वाली बाई आती है इसलिए उसमें बाई लग जाता है, सोडियम बाई कार्बोनेट, जिसका सूत्र होता है अभी नीचे पढ़ेंगे। ठीक है, इसका सूत्र क्या होता है, Na2CO3। आता है धावन soda Na2CO3 in ten H two O। ये याद रखिएगा, ये बहुत पूछा जाता है, बहुत कंफ्यूज करता है। दस बाल्टी हम पानी लेके बैठते हैं जब हम बर्तन धुलते हैं। ठीक है, जब हम बर्तन धुलते हैं या कपड़े धुलते हैं तो कितनी बाल्टी लेकर बैठते हैं? दस बाल्टी पानी लेके बैठते हैं। तो बस यही याद रखना है कि धावन सोडा में कितनी बाल्टी पानी होता है, तो दस एच टू ओ पानी होता है। ठीक है, अर्थात सोडियम कार्बोनेट के अणु में जल के दस अणु संलग्न होते हैं। आगे आता है खाने के सोडा का रासायनिक नाम क्या है? Sodium bicarbonate NaHCO3, अभी हमने ऊपर बता दिया है। आगे सोडियम बाइकार्बोनेट का प्रयोग खाद्य पेय पदार्थों के बनाने में किया जाता है, पढ़ चुके हैं। सोडियम बाइकार्बोनेट का वाणिज्यिक नाम बेकिंग सोडा है, इसे हम कुकिंग सोडा कहते हैं या खाने का सोडा। सिरका में लगभग छह से दस परसेंट एसिटिक एसिड होता है, बहुत पूछा जाता है। सिरका में, सिरका की बात हो रही है, इसमें इसमें सबसे पहले तो कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो इसमें एसिटिक अम्ल होता है। ठीक है, सूत्र क्या होता है, C S three C double O H होता है। ठीक है, इसमें कितना प्रतिशत होता है, तो ये छह से दस प्रतिशत इसमें पाया जाता है। आगे सिरके का उपयोग प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में, किसके रूप में, अभिकर्मक के रूप में तथा अचार चटनी आदि बचाने के लिए किया जाता है। आगे दिया सलाई बनाने में लाल फास्फोरस और फास्फोरस ट्राइसल्फाइड, आप तो ये याद रखिए कि दिया सलाई बनाने में सबसे ज़्यादा क्या यूज होता है, तो लाल फास्फोरस होता है। फिर गैस के गुब्बारों में हाइड्रोजन गैस की जगह हीलियम गैस का प्रयोग होता है। किसमें? गैस के गुब्बारे जो होते हैं, अभी हमने ऊपर पढ़ा है, उसमें हाइड्रोजन गैस डालते हैं, तो यहाँ पर जो गैस के गुब्बारे होते हैं उसमें किसका यूज होता है, तो ये हीलियम का होता है, क्योंकि हीलियम गैस जो होती है वो अदाह होती है, मतलब इसमें आग नहीं लगती है। ठीक है, आता है हाइड्रोजन गैस ज्वलनशील होने के कारण प्रायः उपयोग में नहीं लाई जाती है, क्योंकि हाइड्रोजन गैस जो होती है वो जल्दी जल जाती है, है ना, इसलिए इसका उपयोग ज़्यादा आसानी में नहीं करते हैं। आगे बढ़ते हैं, समझ में तो आ रहा है ना, बहुत सिंपल से पॉइंट है और बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल से क्या कहते हैं उसको, मलाई टाइप के, मलाई टाइप के हैं, है ना। चलिए आता है फिर carbon dioxide, carbon monoxide, nitrogen, nitrogen oxide तथा सीसा व भारी धातुओं के निलंबन कणों में के उत्सर्जन के कारण नगरीय वातावरण ग्रामीण वातावरण की अपेक्षा अधिक प्रदूषित होता है। ठीक है, आगे आता है हाइड्रोजन सल्फाइड एच टू एस एक रंगहीन गैस है। क्या है? रंगहीन गैस है। अभी हमने ऊपर, ऊपर पढ़ा था, हम्म, कौन सी, अमोनिया के बारे में, अमोनिया के बारे में पढ़ा था ना, तो अमोनिया भी रंगहीन गैस थी जिसे सड़े अंडे जैसी गंध आती है। ठीक है, आता है फिर वर्ष अठारह सौ सैंतालीस में सिम्पसन ने क्लोरोफॉर्म का निश्चेतक पूछा जाता है, ये कुछ नहीं याद करना है, आप केवल इतना याद रखिए क्लोरोफॉर्म का सूत्र क्या होता है, तो C A O C L two किसका सूत्र होता है, ये क्लोरोफॉर्म का। आगे आगे आता है के एम एन ओ फोर, जिसे हम पोटेशियम परमैंगनेट कहते हैं, इसका प्रयोग रोगाणुनाशी के रूप में किया जा सकता है और इसी को हम क्या कहते हैं, के एम एन ओ फोर को लाल दवा कहते हैं, पोटेशियम परमैंगनेट। ठीक है, आगे आता है पोटेशियम परमैंगनेट एक क्या है, ये एंटीसेप्टिक है, जिसका उपयोग हाथों तथा पैरों में त्वचा रोग तथा कवकों के संक्रमण को रोकने में, अल्सर के उपचार में इनका प्रयोग किया जाता है। आगे पोटेशियम परमैंगनेट का उपयोग गोनोरिया के उपचार में किया जाता है, इसे लाल दवा के नाम से भी जाना जाता है। फिर आगे बढ़ते हैं, नाइट्रस ऑक्साइड जिसे प्रायः लॉफिंग गैस कहते हैं, एन टू ओ कहलाती है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नाइट सॉरी जो नाइट्रस ऑक्साइड है एन टू ओ क्या कहते हैं, लॉफिंग गैस कहते हैं, और ये एक रासायनिक अकार्बनिक यौगिक है। कैसा है ये? अकार्बनिक यौगिक है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे आता है वायुमंडल में नाइट्रोजन सबसे अधिक अठहत्तर प्रतिशत, फिर ऑक्सीजन इक्कीस प्रतिशत, मतलब लगभग इक्कीस प्रतिशत, और फिर कार्बन डाइऑक्साइड जीरो दशमलव जीरो छत्तीस प्रतिशत, और उत्कृष्ट गैसें फिर ये सब बाद में है। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन, फिर ऑक्सीजन, फिर कार्बन डाइऑक्साइड, फिर इसके बाद आर्गन होती है।
चलिए आगे, फिर रेडान को छोड़कर अन्य सभी उत्कृष्ट गैसें वायुमंडल में पाई जाती हैं। तो पूछा जाता है, बहुत पूछा जाता है कि ऐसी कौन सी गैस है जो वायुमंडल में उपस्थित नहीं है। ऑप्शन दे देगा चार, उसमें रेडान भी होगा, तो आंसर क्या होगा? रेडान। शाबाश। चलिए आगे, आगे आता है निष्क्रिय गैसों में आर्गन वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में पाई जाती है। निष्क्रिय आर्गन गैस जो है वो निष्क्रिय गैस है और ये सबसे ज्यादा वायुमंडल में पाई जाती है निष्क्रिय गैसों में। ठीक है, इसकी खोज किसने की थी? तो रैले और रैमजे ने की थी। किसने? रैले और रैमजे ने किसकी खोज की थी? तो ये की थी आर्गन की खोज। ठीक है, और ये कैसी है? ये निष्क्रिय गैस है और ये सबसे ज्यादा वायुमंडल में पाई जाती है। समझ गए। आगे आता है नेफ्थलीन का प्रयोग जो है किसमें करते हैं? तो इसका प्रयोग कोलतार में करते हैं। किसमें करते हैं इसका प्रयोग? कोलतार में करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे चलते हैं। तो व्यापक रूप से इस्तेमाल किया गया नाइट्रोजनी उर्वरक यूरिया क्या है? यूरिया क्या है? ये एक नाइट्रोजनी उर्वरक है, ये पूछा जाता है। और सबसे पहले प्रयोगशाला में क्या बना था? यही ये क्या कहते हैं, यूरिया बना था। ठीक है, यूरिया का सूत्र पूछ लिया जाता है तो कितना प्रतिशत होता है ये, सॉरी प्रतिशत पूछ रहे हैं, क्या बोल रहे थे, हाँ यूरिया, यूरिया का सूत्र जो होता है वो होता है N H two, N H two C O N H two होता है। ठीक है, समझ गए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। यूरिया ऐसा उर्वरक है जिसमें नाइट्रोजन की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है। नाइट्रोजन की मात्रा कितनी होती है इसमें? 46% होती है। आता है स्वचालित वाहनों वाले नगर की वायु को सीसा प्रदूषित करता है। तो देखिए जो ये मोटरसाइकिल है और ये बाइक वगैरह जो भी होता है, आजकल हम साधन देख रहे हैं, बाइक है, कार है और ट्रक वगैरह है, ये सब जहाँ जहाँ पेट्रोल का यूज़ होता है तो उसमें पता है पेट्रोल में सबसे ज़्यादा मात्रा में सीसा पाया जाता है और ये वायु प्रदूषण दम से करता है, बहुत भयानक वायु प्रदूषण करता है। इसीलिए पता है इसकी जगह पर कुछ और करने को प्रावधान किया गया है, कुछ गवर्नमेंट ने किया है। तो आप बस इतना याद रखिए, स्वचालित वाहनों में जो पाया जाता है सीसा, लेड, ये वायु प्रदूषण बहुत भयानक करता है। फिर आता है वसा के साथ कास्टिक सोडा को उबाल कर साबुन तैयार करते हैं। तो देखिए क्या है कि वसा के साथ कास्टिक सोडा, किसको, कौन सा सोडा? देखो कास्टिक सोडा को अगर हम वसा के साथ मिलाते हैं तो क्या बनता है? साबुन। तो क्वेश्चन दे देगा कि साबुन तैयार किया जाता है, नीचे दे देगा वसा प्लस NaOH। देखिए कास्टिक सोडा का सूत्र क्या होता है ये लिख लीजिए, NaOH होता है। ठीक है, बोल देगा वसा प्लस NaOH, तेल प्लस NaOH, घी प्लस NaOH, कुछ भी दे देगा ऐसे उल्टा पुल्टा, तो आपको याद रखना है। NaOH सूत्र वाले यौगिक का नाम क्या है? यही है कास्टिक सोडा, जिसे हम सोडियम हाइड्रोक्साइड भी बोलते हैं।
आगे प्लास्टर ऑफ पेरिस को जल से क्रिया कराने पर यह ऊष्मा उत्पन्न करता है और वह शीघ्रता से जिप्सम में बदल जाता है, बदलकर जम जाता है। अम्लीय वर्षा में सल्फ्यूरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल पाया जाता है। वृक्षों से प्राप्त प्राकृतिक रबड़ का बुनियादी रासायनिक निर्माण ब्लॉक आइसोप्रीन होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है आइसोप्रीन, ठीक है। फिर आता है किडनी स्टोन, जो कि पथरी होती है, वो कैसी होती है, किसकी बनी होती है, कैल्शियम ऑक्सीलेट, जिसका सूत्र होता है C S C two O four, important है। ऊन तंतु का विकल्प क्या है, ये नायलॉन सिक्स सिक्स है। आगे किसी मृदा का पीएच मूल्य उस विशेष मृदा में अम्ल अंश को मापित करता है कि उसमें कितनी मात्रा में अम्ल है। कपड़े से स्याही और जंग के धब्बों को मिटाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, ये ऑक्सैलिक अम्ल का प्रयोग करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। अम्ल और सॉरी कार्बन और हाइड्रोजन दो ऐसे तत्व हैं जिसमें बहुत बड़ी संख्या में यौगिक तैयार किए जाते हैं कि कौन-कौन, कार्बन और हाइड्रोजन। आगे जानवरों के गोबर अपशिष्ट को बायोगैस प्लांट के लिए मुख्यतः कच्चा पदार्थ माना जाता है। क्या मानते हैं इसको हम, कच्चा पदार्थ। गोबर गैस मतलब बायोगैस का संगठन किस प्रकार होता है, इसमें मीथेन पचपन परसेंट बहुत पूछा जाता है। गोबर गैस में सबसे ज्यादा मात्रा में क्या होता है, मीथेन होता है, ये बस याद रखिए। आगे, आगे बढ़ते हैं। ओजोन परत के अवक्षय में क्लोरोफ्लोरोकार्बन, सीएफसी, हेलेंस, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन प्रमुख है। ओजोन परत का जो क्षय हो रहा है, जो कि कहाँ पाई जाती है ये ओजोन परत, बताइए कमेंट में, किस परत में पाई जाती है, कौन से मंडल में। तो ये जो क्षय हो रहा है किसकी वजह से, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, हेलेंस और नाइट्रोजन। आता है ओजोन का सर्वाधिक विनाश किसकी वृद्धि के कारण, सीएफसी के कारण। क्या, सीएफसी। वायुमंडल में ओजोन गैस द्वारा पराबैंगनी किरणों का अवशोषण होता है, जिससे पराबैंगनी किरणें सीधे पृथ्वी पर नहीं पहुंच पाती। ये ओजोन जो परत होती है ये हमें पृथ्वी में पराबैंगनी किरणों से बचाती है। फिर आता है पाश्चुरीकरण, जिसे हम पाश्चराइजेशन कहते हैं। ये वो प्रक्रिया होती है जिसमें दूध को तिरसठ डिग्री सेल्सियस पर, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कौन से डिग्री सेल्सियस पर, तिरसठ डिग्री सेल्सियस पर तीस मिनट तक गर्म करते हैं और फिर शीघ्रता से ठंडा किया जाता है। ये होती है पाश्चुरीकरण। क्या होता है, कितने सेंटीग्रेड, तिरसठ सेंटीग्रेड, और कितना टाइम होता है इसमें, तीस सेकेंड, वो तीस मिनट सॉरी। दहन कैसी प्रक्रिया है, एक रासायनिक प्रक्रिया है। फिर आता है सिगरेट के धुएं में प्रमुख रूप से कार्बन मोनोऑक्साइड होता है और हाइड्रोजन साइनाइड होता है। तो सिगरेट में क्या क्या होता है, ये ये होता है। फिर आता है कार्बन मोनोऑक्साइड, ये एक वायु प्रदूषक है। आगे उत्पादक गैस, प्रोड्यूसर गैस सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, प्रोड्यूसर गैस है, ऑप्शन दे देगा C O plus N two, तो यही है प्रोड्यूसर गैस, जिसको हम नाइट्रोजन और कार्बन मोनोऑक्साइड के मिश्रण को ही प्रोड्यूसर गैस कहते हैं। फिर आता है रात को पेड़ के नीचे सोने की सलाह नहीं दी जाती है, क्योंकि पेड़ रात में कार्बन डाइऑक्साइड निकालते हैं, सभी जानते हैं। आता है उत्प्रेरक वह पदार्थ होता है जिस जो किसी रासायनिक अभिक्रिया की दर को परिवर्तित कर देता है, परंतु स्वयं अभिक्रिया के अंत में रासायनिक रूप में अपरिवर्तित रहता है। समझ गए? आगे बढ़ते हैं। सोडियम बेंजोएट का उपयोग अचार, मुरब्बे, टमाटर की चटनी, फलों के रस, अन्य खाद्य पदार्थों के परिरक्षण में किया जाता है। बहुत पूछा जाता है, याद रखिएगा। भोपाल गैस त्रासदी का क्या है? एमआईसी के द्वारा हुई थी। कब हुई थी? कमेंट पर छापना है आपको। आता है ओजोन का रासायनिक सूत्र क्या है? तो ओ थ्री, ये सिंपल सा है। फलों को पकाने में कृत्रिम रूप से किस गैस का बहुत पूछा जाता है, बहुत ज़्यादा, एथिलीन गैस भी, और साथ में कभी-कभी इसमें एसिटिलीन भी बोल देता है, ठीक है। आगे प्रिवेंशन ऑफ फूड एडल्ट्रेशन अधिनियम क्या है? प्रिवेंटेशन ऑफ फूड एडल्ट्रेशन अधिनियम तहत एसिटिलीन गैस फलों को पकाने में प्रतिबंधित कर दी गई थी, ठीक है। एसिटिलीन भी का प्रयोग करते हैं ना, अभी ऊपर हमने बताया, तो इसका प्रतिबंध हो गया है क्योंकि ये नुकसान करती है। आगे मीथेन को क्या कहते हैं? मार्स गैस। इसका सूत्र क्या है? सी एच फोर। अम्ल वर्षा वायु में उपस्थित प्रदूषकों सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन एसओ टू और एनओ टू के कारण होती है। फिर आता है वायु में सल्फर डाइऑक्साइड और जल से क्रिया करके सल्फ्यूरिक अम्ल बनता है तथा नाइट्रोजन ऑक्साइड की जल से क्रिया के फलस्वरूप नाइट्रिक अम्ल बनता है। आगे हाइड्रोजन की खोज किसने की थी? बहुत पूछा जाता है, ये कैवेंडिश ने की थी। गन्ने को पेर कर रस निकालने के बाद बचा जो ठोस पदार्थ होता है उसे क्या कहते हैं? खोई कहते हैं। आगे देखिए, हाइड्रोजन में जब हम वनस्पति तेल को मिलाते हैं, निकल की उपस्थिति रखते हैं तो क्या बनता है? घी बनता है। ये पॉइंट याद रखिए। फिर आता है क्लोरीन का उपयोग रोगाणुनाशक के रूप में पेयजल के शोधन में होता है। फिर आता है पेयजल में उपस्थित जीवाणुओं को क्लोरीन द्वारा नष्ट किया जाता है। क्या है? जो किसके द्वारा? क्लोरीन के द्वारा जो जीवाणु होते हैं पेयजल में उसको नष्ट करते हैं। क्लोरीन के अन्य उपयोग ब्लीचिंग पाउडर के निर्माण में और विरंजक के रूप में, किसका? क्लोरीन का। आगे मोमबत्ती पैराफिन नामक हाइड्रोकार्बन की बनी होती है, ठीक है, किसकी? मोमबत्ती पैराफिन से बनी होती है, ठीक है। फिर आता है उच्च दाब पर निकल उत्प्रेरक की उपस्थिति में हाइड्रोजन वनस्पति तेलों के संयोग से करने पर यह वनस्पति घी होता है। इस प्रक्रिया को हाइड्रोजनीकरण कहते हैं। ऊपर हम देख चुके हैं, अभी हमने ये बना था ना, हमने दिखाया था आपको, ये ये जो है, ये जो है ना, ये भी हमने बताया ना, वही चीज़ लिखी है नीचे। आगे बढ़ते हैं, चूहों के विष का रासायनिक नाम क्या होता है? ये जिंक फास्फाइड होता है। ये पूछा जाता है एग्जाम में, ऐसे ही हंसी खेल के लिए नहीं लिखे हैं सारे, ठीक है। भीड़ को तितर बितर करने में पुलिस द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली जो अश्रु गैस होती है वो कौन सी होती है? तो ये क्लोरोपिक्रिन कहते हैं इसको। जो अश्रु गैस का गोला छोड़ा जाता है इसको क्या कहते हैं? क्लोरोपिक्रिन कहते हैं। इसका सूत्र क्या होता है? सी सी एल थ्री और N O two, C C L three N O two. Bone ash में कैल्शियम ऑक्साइड और फास्फोरस पेंटॉक्साइड होता है। सी ए ओ और एफ ओ फाइव ये किसमें होता है? ये बोन एस में। फिर कैल्शियम उपास्थि तथा हड्डियों के निर्माण और संपोषण में आवश्यक तत्व होते हैं। न चिपकने वाला खाना बनाने के बर्तन कैसे होते हैं? ये टेफ्लॉन के बने होते हैं, बहुत पूछा जाता है, याद रखिएगा। अब देखिए यहाँ से रासायनिक सूत्र पूछे जाते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग बहुत अच्छे से पढ़ लीजिए, ठीक है। साधारण नमक का सूत्र क्या होता है? एन ए सी एल, जिसे हम सोडियम क्लोराइड बोलते हैं। Baking soda N A H C O three, sodium bicarbonate, अभी हम पढ़ चुके हैं ऊपर, है ना। धावन सोडा क्या होता है? Sodium carbonate, N A two C O three, कितनी बाल्टी? दस H two O. Caustic soda ये एन ए ओ एच होता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड। फिर आता है चिली साल्ट पीटर, इसको सोडियम नाइट्रेट कहते हैं, N A N O three, Chile saltpetre, ठीक है। फिर आता है सुहागा, तो ये बोरेक्स कहते हैं, N A two B four O seven into दस एच टू ओ, ये होता है बोरेक्स का सूत्र, बहुत पूछा जाता है, याद रखिएगा। आगे आता है फिटकरी, तो potassium aluminium K two S O four into A L two S O four का होल थ्राइस इंटू चौबीस एच टू ओ। फिर आता है लाल दवा, तो ये पोटेशियम परमैंगनेट का होता है, के एम एन ओ फोर इसका सूत्र होता है लाल दवा का। फिर आता है सोरा और नाइटर, तो क्या होता है? पोटेशियम नाइट्रेट के एन ओ थ्री। फिर आता है चूने का पानी, तो calcium hydroxide C A O H का होल ट्वाइस। फिर आता है विरंजक चूर्ण, तो ये ब्लीचिंग पाउडर है, इसका सूत्र क्या होता है? C A O C L two होता है। सबको रटने हैं, ये बिल्कुल से रटे होने चाहिए सभी को, सोते में भी अगर कोई पूछे तो बनने चाहिए, ऐसे याद होना चाहिए। फिर आता है चौक या चूना पत्थर या संगमरमर, तो ये क्या होता है? Calcium carbonate C S C O three. आगे बढ़ते हैं, आगे आता है नवसादर का क्या होता है? तो ये N H four C L ammonium chloride. Laughing gas का क्या होता है? ऊपर देख चुके हैं, N two O nitrous oxide. Galena P B S होता है, लेड सल्फाइड। शुष्क बर्फ सी ओ टू ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। हरा कसिस ferrous sulphate F E S O four into seven H two O. सफ़ेद कसिस जिंक सल्फेट होता है, Z N S O four into seven H two O. नीला कसिस copper sulphate C U S O four into five H two O. सिरका एसिटिक अम्ल C S three C double O H. आगे Alcohol, ethyl alcohol C two H five, बहुत पूछा जाता है C two H five O H. Wood spirit, methyl alcohol C H three O H. तो आज हमने केमिस्ट्री पूरी कंप्लीट कर ली, ठीक है, पूरी केमिस्ट्री कंप्लीट कर ली एक वीडियो में, ठीक है। ऐसे ही हम फिजिक्स कंप्लीट करेंगे, ऐसे ही हम बायो कंप्लीट।
पहला पॉइंट आता है श्वसन मूल जलोद्भिद और लवण मृदोद्भिद दोनों पौधों दोनों पादपों में पाया जाता है। क्या? श्वसन मूल, ठीक है। आता है आलू में अच्छियाँ मतलब आइस कैसी कायिक जनन में मदद करती हैं, ठीक है। आलू में जो अच्छियाँ होती हैं वो किसमें मदद करती हैं? कायिक जनन में। पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट है सभी, ठीक है। किसी पौधे की एक शाखा जिसे हम क्या कहते हैं, कलम कहा जाता है, किसी दूसरे पौधे पर लगाया जाता है, ठीक है। आगे, वे पादप जो केवल सूर्य प्रकाश में भली भांति विकसित होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? हेलियोफाइट्स कहते हैं, आतपोद्भिद, ठीक है। सूर्य के प्रकाश में जो विकसित होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? आतपोद्भिद कहते हैं। आगे, राइजोबियम एक प्रकार का क्या है? सहजीवी जीवाणु है। कोशिका भित्ति सेल वाल के आधार पर जंतु कोशिका तथा पादप कोशिका में अंतर किया जाता है। किसकी वजह से? सेल वाल की वजह से। पादप कोशिका में केवल कोशिका भित्ति होती है और जंतु कोशिका में ये नहीं होती है, ठीक है। किसमें होती है भित्ति? ये पादप कोशिका में होती है, ठीक है। पराग कोश पुष्प का वह भाग है जो पराग कण देता है। आगे बढ़ते हैं। अधिक पैदावार करने वाले एच वाई वी, पूरा नाम है high wild high yield variety, पौधे संकरण विधि द्वारा तैयार होते हैं। आगे, ईख गन्ना के पौधे प्रायः कायिक प्रवर्धन द्वारा संवर्धित किए जाते हैं। इससे आनुवांशिक गुणवत्ता बनाए रखना संभव होता है। आगे, टिश्यू कल्चर द्वारा बिना बीज के फलों को विकसित किया जा सकता है। किसके द्वारा? टिश्यू कल्चर के द्वारा। पौधों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान प्रकाश ऊर्जा अवशोषित कर ली जाती है, याद रखिएगा, ठीक है। आगे, प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में क्लोरोफिल द्वारा जो ये मुख्य कारक होता है, प्रकाश संश्लेषण में क्लोरोफिल मुख्य कारक होता है। आगे, सूर्य के प्रकाश में उपस्थित विशिष्ट तरंग दैर्ध्य के दृश्य प्रकाश प्रकाश संश्लेषण में सहायक होते हैं, ठीक है। हरे पौधे मुख्यतः लाल और नीले रंग में प्रकाश संश्लेषण करते हैं, बहुत पूछा जाता है किस कलर में, लाल और नीले रंग में। पौधों में पत्तों के पृष्ठ पर पाए जाने वाले लघु छिद्रों को क्या कहते हैं? रंध्र कहते हैं या स्टोमेटा कहते हैं। ये पत्तों में असंख्य रंध्र होते हैं, ठीक है। आगे, रंध्रों का कार्य होता है वाष्पोत्सर्जन करना और गैसीय विनिमयन करना, ठीक है। आगे, आगे बढ़ते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पौधे के हरे भागों में सूर्य के प्रकाश और जल तथा कार्बन डाइऑक्साइड की उपस्थिति में होता है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। जब श्वेत प्रकाश पेड़ पौधों की पत्तियों पर पड़ता है, तब यह हरे रंग को छोड़कर अन्य सभी रंगों को अवशोषित कर लेती है और केवल हरे रंग को ही परावर्तित कर देती है। इसी वजह से हमें हरा रंग पत्तियों का दिखाई देता है, याद रखिएगा। पौधे में वृद्धि विशेष कोशाओं द्वारा होती है, जो विशेष स्थानों पर स्थित होती है। आगे, पादप द्वारा बड़ी मात्रा में अपेक्षित द्रव जो तत्व होता है वो कौन सा होता है? ये नाइट्रोजन होता है। आगे बढ़ते हैं। कंपोस्ट का अपनी उच्च गुणवत्ता के कारण प्रमुख उर्वरक के रूप में उपयोग किया जाता है। फिर आता है ड्रोसेरा, एक कीटहारी पादप है। कैसा है? कॉर्निवोरस प्लांट है। बीज का अंकुरण बिना प्रकाश के भी संभव होता है। क्रॉकस पौधे के पुष्प में धागे जैसी महीन भाग को केसर के रूप में प्रयोग किया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है, एक से बढ़कर एक है, किसी को भी छोड़ छोड़िएगा मत। ठीक है, पुष्प का पुरुष मतलब मेल हिस्सा पुंकेसर और स्त्री फीमेल हिस्सा क्या होता है? स्त्री केसर कहलाता है। फिर पुंकेसर स्टे, स्टेमन ही तंतु और परागकोश उपस्थित होता है। इसी में पुंकेसर में ही तंतु और परागकोश उपस्थित होता है। आगे यूट्रिकुलेरिया का पौधा नाइट्रोजन की कमी वाले मृदा में उगता है। ठीक है, आता है नाइट्रोजन की कमी की पूर्ति कीटों के भक्षण के द्वारा करने के कारण यूट्रिकुलेरिया को क्या कहते हैं? ये कीट भक्षी पौधा कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रकाश संश्लेषण के दौरान जो गैस निकलती है वो कौन सी होती है? ये ऑक्सीजन होती है और पौधे श्वसन की क्रिया में संचित ऊर्जा मुक्त करते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बोरान, क्लोरीन का कॉपर, आयरन, मैग्नीज, ये सब जो दिया है ये सब क्या है? ये सूक्ष्म पोषक हैं पौधों के। ठीक है, और carbon dioxide, hydrogen, nitrogen, phosphorus, sulphur, protein, ये सब क्या है? ये दीर्घ पोषक हैं। तो सूक्ष्म पोषक क्या है? ये सब जितना पढ़ा हमने ये सब सूक्ष्म पोषक हैं और जो दीर्घ पोषक हैं ये इतना पार्ट जो है ये दीर्घ पोषक है। ठीक है, फिर आता है जैव अणु का संश्लेषण और टूट का टूट जाना। क्या बोल रहा है? जैव अणु का संश्लेषण और टूट जाना ही क्या कहलाता है? ये उपापचय की क्रिया कहलाती है। ठीक है, आगे सीसा जिसे लेड बोलते हैं, धातु बड़े शहरों की वायु को अधिक प्रभावित करती है। ठीक है, इसके पहले देखिए हमने मैराथन काफ़ी कंप्लीट कर ली है, जैसे बायो हो गई, केमिस्ट्री हो हो गई और और फिजिक्स हो गई, ये सब कंप्लीट कर चुके हैं हम। ठीक है, तो आपने नहीं देखी तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आपको लिंक शेयर कर दूंगी, तो आप वहां से कंप्लीटली देख लीजिएगा। ठीक है, तो चलिए फिर बढ़ते हैं आगे।
एक पारिस्थितिकी तंत्र को प्राप्त ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? स्रोत क्या है? ये सूर्य है, जिसमें से केवल एक प्रतिशत से तीन प्रतिशत पादपों द्वारा प्रयुक्त होता है, जिससे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया संपन्न होती है। सौर ऊर्जा के प्रयोग में प्रदूषण उत्पन्न नहीं होता, जबकि रबर के जलने पर कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड इत्यादि उत्पन्न होती हैं और पेट्रोल के जलने से carbon dioxide, carbon monoxide, carbon di sorry sulphur dioxide, ये सब गैसें उत्पन्न होती हैं। आगे बढ़ते हैं। चूना पत्थर के ढांचे का निर्माण करने वाला महत्वपूर्ण समुद्री जीव प्रवाल, जिसे हम कोरल कहते हैं, जो लाखों करोड़ों की संख्या में एक समूह में रहते हैं, ठीक है। ये लक्षद्वीप में और अंडमान निकोबार के आसपास ये पाए जाते हैं, ठीक है। वृक्ष के तनों में रहने वाले प्राणियों को वृक्षवासी कहते हैं, जो जीव जल तथा थल दोनों जगह उन्हें रहते हैं और उन्हें क्या कहते हैं? उभयचर कहते हैं। जो जल में निवास करे उसे जलचर, आकाश में करे नभचर। Carbon dioxide gas green house प्रभाव के लिए जिम्मेदार होती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। जीवाश्म तथा सेल के आयु को निर्धारित करने के लिए कार्बन डेटिंग का यूज करते हैं। किसके लिए? जीवाश्म और शैलों की आयु देखने के लिए। किसी प्रदेश की विशिष्ट वनस्पति का वितरण मुख्य रूप से मिट्टी, वर्षा और तापमान पर निर्भर करता है। लौंग का वनस्पतिक नाम क्या है? पूछा जाता है सीजियम एरोमेटिकम। क्या है ये? लौंग, जो पुष्प के पुष्पकली भाग से, कहाँ से प्राप्त होता है ये? पुष्पकली भाग से। आगे बढ़ते हैं, आता है सबसे छोटा पुष्पीय पौधा क्या है? ये बुल्फिया है। इसे सामान्यतः वाटरमिल अथवा डकवीड के नाम से जाना जाता है। यह कैसा है? यह एक जलीय पौधा है, ठीक है। अफीम के पौधे के फल आवरण या कैप्सूल से हमें क्या मिलती है? ये मार्फिन मिलती है। दालचीनी की लकड़ी, सब दालचीनी जो है ये एक छोटा सदाबहार पेड़ है जो कि 10 से 15 मीटर ऊंचा होता है। इसकी छाल से हमें क्या मसाले की प्रयोग में आती है ये, ठीक है, दालचीनी की छाल। आगे विश्व का सबसे लंबा पौधा क्या है? ये रेडवुड है। कौन सा है? रेडवुड। आगे कुनैन को सिनकोना नामक पादप से प्राप्त किया जाता है। इसे पेड़ के तने या शाखाओं की छाल से प्राप्त करते हैं, ठीक है। आगे कुनैन को मलेरिया के इलाज में प्रयुक्त किया जाता है। बंद गोभी का खाद्य अंश क्या होता है? ये कायिक कलिका होता है। फिर फूल गोभी के पौधे का उपयोगी भाग क्या होता है? ये ताजा पुष्प समूह यंग इनफ्लोरेसेंस होता है। आगे बढ़ते हैं, फास्ट चलेंगे, ठीक है। पत्ता गोभी में खाद्य पदार्थ का संग्रह पत्तियों में होता है। ये पत्तियां विटामिन के और विटामिन सी का अच्छा स्रोत होती हैं। गाजर में विटामिन ए प्रचुर मात्रा में होता है। पान की लता में बनने वाली जड़ कैसी होती हैं? ये क्लाइंबिंग रूट्स होती हैं, आरोही जड़ें होती हैं। फिर अपस्थानिक जड़ें पर्व संधियों से निकलकर किसी अन्य से चिपक जाती हैं और पौधों को ऊपर चढ़ाने में मदद करती हैं। पादपों में मूल रोमों द्वारा जल और खनिज लवण परासरण की क्रिया के द्वारा अवशोषित किया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मूल रोमों पौधों की जड़ों में पाया जाता है और जो मूल रोम होता है वो पौधों की जड़ों के बाह्य त्वचा ऊतक से निकलते हैं। किससे? बाह्य त्वचा ऊतक से। बांस एक अत्यंत उपयोगी घास होती है। यह घास का सबसे ऊंचा और सबसे मोटा प्रकार है। फिर टमाटर, लाल मिर्च, तरबूज में गहरा लाल रंग जो है ये लाइकोपीन के कारण होता है, जो कि एक कैरोटिनाइड होता है। क्रेस्कोग्राफ पौधों की वृद्धि मापने के लिए प्रयोग होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। आगे, और ये जो क्रेस्कोग्राफ है इसका आविष्कार चंद्र बोस ने, मतलब जगदीश चंद्र बोस ने किया था, बहुत इंपॉर्टेंट है। कब किया था ये मत याद रखिए। आता है सैकरीन एक कृत्रिम मीठा है, इसमें उपस्थित मुख्य पदार्थ जो होता है वो बेंजोइक सल्फाइलिमीन होता है, इससे कोई ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है। ठीक है, निकोटीन तंबाकू से, थीन व कैफीन चाय की पत्तियों से मिलता है। याद रखिएगा कि निकोटीन तंबाकू से और तीन और कैफीन ये चाय से मिलता है, और कैफीन कॉफ़ी से व चाय दोनों से मिलता है, और पिपेरिन जो होता है ये काली मिर्च से प्राप्त होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ठीक है, वर्गीकरण की कैरोलिस, जो वर्गीकरण का जो सिद्धांत दिया है वो किसने दिया है? ये कैरोलस लीनियस ने दिया है, इसी ने द्विपद बोला है। ठीक है, आगे कैरोलस लीनियस को वर्गीकरण विज्ञान का पिता कहते हैं। किसको? कैरोलस लीनियस को। ठीक, फिर आता है लाख का श्रावण सुर्ख रंग की मादा कीट लैसिफर लक्का से होता है। किसका? लाख का। पके हुए अंगूरों में कौन सा ग्लूकोज होती, कौन सी शर्करा? ग्लूकोज होती है, और प्रमुख रूप से डी ग्लूकोज या डेक्सट्रोज होता है। यह एक मोनोसैकेराइड शुगर है जिससे ऊर्जा प्राप्त होती है। क्या? ऊर्जा प्राप्त होती है। फ्रक्टोज को फल की शर्करा कहते हैं, इंपॉर्टेंट है। प्रायः मीठे फलों को फ्रक्टोज की मात्रा अधिक होती है जो मीठे स्वाद का मुख्य कारण होती है। ठीक है, आगे लीवर सिरोसिस यकृत की सबसे गंभीर बीमारी है। लीवर सिरोसिस में यकृत कोशिकाएं बड़े पैमाने पर नष्ट हो जाती हैं और उनके स्थान पर फाइबर तंतुओं का निर्माण हो जाता है। फिर शराब का अत्यधिक सेवन लीवर सिरोसिस का मुख्य कारण होता है। चाय में कैफीन नामक एक महत्वपूर्ण उद्दीपक पाया जाता है जो व्यक्ति को तरोताज़ा रखने में मदद करता है। वर्मी कंपोस्टिंग कृमि द्वारा की जाती है। वर्मी कंपोस्टिंग एक प्रक्रिया है जिसमें कृमि के द्वारा जैव खाद बनाई जाती है। क्या बनाई जाती है? जैव खाद बनाई जाती है। आगे बढ़ते हैं।
एक जैव उर्वरक जीवित सूक्ष्म जीवों से युक्त पदार्थ होता है। जैव उर्वरक नाइट्रोजनी स्थिरीकरण की प्राकृतिक प्रक्रिया के द्वारा पोषक तत्वों का संयोजन करता है। फिर राइजोबियम, एजेटोबैक्टर, एजोस्पिरिलम, नील हरित शैवाल, ये सब क्या हैं? ये प्रमुख जैव उर्वरक हैं। मृदा में मौजूद कार्बनिक पदार्थ को सामूहिक रूप से खाद मिट्टी या ह्यूमस कहा जाता है। कुकुरमुत्ता एक प्रकार का क्या है? कवक है, बहुत पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है। आगे, मशरूम की खेती आर्थिक दृष्टि से लाभकारी होने के अतिरिक्त बायोगैस उत्पन्न और कृषि अपशिष्ट के पुनर्चक पुनःचक्रण तथा कैंसर के निवारण में भी उपयोगी होता है। ठीक है, क्या? मशरूम। रबड़ से रॉल को अलग करने के लिए एसीटोन रसायन का उपयोग किया जाता है। तुलसी के पौधे का सभी भाग जो है औषधि के रूप में प्रयोग होता है। यह शाक की श्रेणी में आता है। किसमें? यह शाक की। तुलसी को शाकीय भारतीय डॉक्टर कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सभी पॉइंट बहुत एक से बढ़ के एक हैं, याद रखिएगा। कोयला एक जैव शैल है। यह जानवरों के मलबे व पेड़ पौधे के जमीन में दब जाने के बाद हजारों सालों के बाद बन जाता है। कार्बोहाइड्रेट के किण्वन में खमीर ईस्ट का उपयोग होने के कारण यह अल्कोहल उद्योग में प्रयुक्त होता है। दाद, रिंगवर्म, कवच फंगस द्वारा फैलने वाली बीमारी है। विनाइट्रीकरण प्रक्रिया जो है इसके द्वारा नाइट्रोजन वायुमंडल में छोड़ी जाती है। नाइट्रेट्स का नाइट्रोजन गैस में विघटन क्या कहलाता है? विनाइट्रीकरण कहलाता है। हड्डी का प्रयोग उर्वरक के रूप में करने से पौधों में फास्फोरस की कमी दूर की जा सकती है। आगे, बीज के अंकुरण के लिए ऑक्सीजन, नमी एवं उपयुक्त तापक्रम का होना आवश्यक होता है। मूंगफली पौधों के फल भूमि की सतह के नीचे पाए जाते हैं। किसी वृक्ष की आयु का निर्धारण विकास वलय के आधार पर किया जाता है। पौधों में रस आरोहण चढ़ाव जाइलम के माध्यम से होता है। गेहूँ जो है वो झकड़ा मतलब रेशेदार जड़ वाला पौधा होता है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं। पौधों में जड़ों के मार्ग से पहुँचने वाला पानी का जो कारण होता है वो क्या होता है? ये केशिकात्व होता है। अदरक क्या है? रूपांतरित तना है। अदरक कैसी है? ये भूमिगत खाद्य तना है और हल्दी तने से प्राप्त होती है। समुद्री शैवाल में आयोडीन प्रचुर मात्रा में होता है। मसालों की सौरभ और सुवास बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें उपस्थित एरोमेटिक एमिनो अम्ल के कारण होती है, याद रखिएगा। आगे, वनस्पति तेलों का घी में परिवर्तन क्या कहलाता है? ये हाइड्रोजनीकरण होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अल्फाफा फेबियसी कुल का एक पुष्पीय पादप है, ठीक है। एशिया में यह ल्यूसन ल्यूसर्न घास के नाम से जाना जाता है। सूर्य के प्रकाश में गुलाल, सॉरी गुलाब कैसा दिखता है? ये लाल रंग का दिखता है और हरे प्रकाश में ये काले रंग का। इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, तो यहाँ से हमारी जो वनस्पति विज्ञान हो जाती है वो कंप्लीट हो जाती है। ठीक है,
पहला पॉइंट आता है प्रोटीन की रचना कितने अमीनो अम्ल से होती है? तो ये 20 अमीनो अम्ल से। यहाँ जितने भी पढ़ेंगे पॉइंट वाइज पढ़ेंगे, आपने पहले पढ़ा है तो आपने देख लिया होगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं। ठीक है, आगे प्रोटीन शरीर के पोषण के लिए अत्यंत आवश्यक होती है। किसके लिए? पोषण के लिए। एंजाइम प्रमुख रूप से क्या होते हैं? ये प्रोटीन होते हैं। एंजाइम की खोज किसने की थी? तो ये वैज्ञानिक थे कुहने। किसने? कुहने ने किसकी खोज की थी? तो ये एंजाइम की खोज की थी। पित्त कैसा होता है? ये हल्के पीले रंग का होता है और कैसा होता है? ये क्षारीय होता है। इसका पीएच मान कितना होता है? सात दशमलव छः से लेकर आठ दशमलव छः होता है और कैसा ये तरल होता है। यह कहाँ पर बनता है? पित्त, जो पित्त होता है कहाँ बनता है? ये यकृत में बनता है। ठीक है, तो प्रोटीन की रचना 20 अमीनो अम्लों से। प्रोटीन शरीर के लिए जो है वो पोषण के लिए, पोषण के लिए काम करता है और एंजाइम जो होते हैं ये प्रोटीन होते हैं। एंजाइम की खोज किसने की थी? कुहने ने। पित्त कैसा होता है? पीले रंग का, क्षारीय सात दशमलव छः से आठ दशमलव छः और ये यकृत में बनता है। आगे देखते हैं, यूरिया का संश्लेषण कहाँ होता है? यूरिया का संश्लेषण कहाँ होता है? ये यकृत में होता है। सब्जियां जल्दी खराब हो जाती हैं क्योंकि उनमें जल की अधिक मात्रा होती है। ठीक है, सोयाबीन और मूंगफली मुख्यतः प्रोटीन के सबसे समृद्ध ज्ञात स्रोत माने जाते हैं। कौन-कौन? मूंगफली और स्रोत, सॉरी सोयाबीन, सोयाबीन और मूंगफली में सबसे ज़्यादा प्रोटीन होता है। आगे, क्रेटीन एक रेशेदार प्रोटीन है। क्या है ये? रेशेदार प्रोटीन है। यह प्रोटीन बाल में, नखून में, सींग और ऊन इनमें पाया जाता है। तो क्रेटीन नामक जो प्रोटीन है कहाँ कहाँ पाया जाता है? बाल में, नखून में, सींगों में, ऊन में। आगे आगे चलते हैं, नींबू में कौन सा अम्ल होता है? सिट्रिक अम्ल। और ये कितने प्रतिशत होता है इसमें? पाँच से छः प्रतिशत होता है, जिसके कारण इसका स्वाद क्या होता है? ये खट्टा होता है। ठीक है, तो कौन सा अम्ल होता है? सिट्रिक अम्ल। नींबू में विटामिन सी होता है। लार कैसी होती है? अम्लीय होती है, बहुत पूछा जाता है। कैसी होती है? अम्लीय होती है। कितना होता है इसका पीएच मान? छः दशमलव आठ होता है। आगे, लार खाद्य पदार्थ को निगलने में मदद करती है, मुख और दांतों को ये साफ रखती है। ठीक है, अन्न में स्टार्च जिसे हम मंड कहते हैं, इसकी प्रचुरता होती है किसमें? अन्न में। फिर आता है जठर रस में रेनिन नामक पाचक एंजाइम पाया जाता है। तो जठर रस में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? ये रेनिन नाम का एंजाइम। नेक्स्ट, और देख लीजिए, जो ये जठर रस में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? रेनिन नाम का एंजाइम पाया जाता है। और जो किसको पचाने में सहायक होता है? ये दूध के पाचन में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, सहायक होता है। ठीक है, आता है रेनिन दूध को दही में स्कंदित करने वाला एंजाइम है। क्या है ये? दूध से दही में स्कंदित कर देता है क्या? रेनिन। फिर आता है गाय के दूध में कैरोटीन। क्या है? गाय के दूध में कैरोटीन उपस्थित होने के कारण उसका रंग पीला होता है। देखिए, जो कैरोटीन है उसके कारण पीला होता है और एक कैसीन होता है उसके कारण सफ़ेद होता है। ठीक है, सफ़ेद किसके कारण होता है? ये कैसीन के कारण होता है। आगे, खट्टे दूध में लैक्टिस, लैक्टिक एसिड होता है। पूछ रहा है खट्टे दूध में क्या होता है? लैक्टिक एसिड होता है। फिर आता है आरबीसी का कब्रिस्तान या प्लीहा किसको कहते हैं? तो ये प्लीहा को कहते हैं, जिसे हम स्प्लीन बोलते हैं। आगे आता है मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? ये यकृत है। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम क्या है? यकृत। आगे, यकृत का प्रमुख कार्य होता है पित्त का स्रावण करना। क्या? पित्त का स्रावण करना और अमीनो अम्लों का डीएमिनेशन और यूरिया का संश्लेषण और विषैले पदार्थों से विषहरण और विटामिन का संश्लेषण। तो ये सब कार्य कहाँ होते हैं? यकृत में। कौन-कौन से? पित्त का स्रावण, अमीनो अम्लों का डीएमिनेशन और यूरिया का संश्लेषण, विषैले पदार्थों से विषहरण और विटामिनों का संश्लेषण। ठीक है, ये सब कहाँ होते हैं? ये यकृत में होते हैं। फिर आता है अस्थियों और दांतों में मौजूद रासायनिक द्रव्य कौन सा होता है? ये कैल्शियम फास्फेट होता है। क्या होता है? कैल्शियम फास्फेट कहाँ होता है? ये अस्थियों और दांतों में। फिर आता है यकृत किसी भी पाचक एंजाइम का स्रावण नहीं करता है। कह रहा है जो यकृत होता है वो पाचक एंजाइम का स्रावण नहीं करता है। ये सारे पॉइंट जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चन बन के आते हैं एग्जाम में। कार्बोहाइड्रेट के अलावा हमारे आहार में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या होता है? ये होता है वसा, जिसे हम फैट बोलते हैं। आगे, मानव शरीर अधिकांश ऊर्जा जो है वो कार्बोहाइड्रेट से प्राप्त करता है। किससे प्राप्त करता है? कार्बोहाइड्रेट से। फिर नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं, तो विटामिन्स शरीर के उपापचय क्रिया और प्रतिरक्षा तंत्र के लिए आवश्यक होते हैं। विटामिन्स किसके लिए? उपापचय प्रक्रिया के लिए और प्रतिरक्षा तंत्र के लिए। फिर आता है लैक्टोज दूध में पाई जाने वाली शर्करा कौन सी है? देखिए, जो लैक्टोज होती है वो दूध में पाई जाती है, ठीक है, जबकि जो माल्टोज शर्करा होती है ये किसमें? अनाज से प्राप्त होती है। तो दूध की शर्करा को क्या कहते हैं? लैक्टोज, और अनाज से जो प्राप्त होती है उसको माल्टोज।
फिर आता है यकृत विटामिन के का संश्लेषण करता है। तो विटामिन के का संश्लेषण कौन करता है? यकृत। और विटामिन के खून का स्कंदन करने में सहायक होता है, ठीक है। नाइट्रोजन प्रोटीन का अनिवार्य घटक होता है। किसका? नाइट्रोजन प्रोटीन का। आगे, प्रोटीन का आणविक यौगिक कौन से हैं? कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन। ये से किस किससे बनता है? ये सब प्रोटीन के आणविक अणु से बनते हैं। आता है मानव शरीर में डिहाइड्रेशन, जिसे हम निर्जलीकरण कहते हैं, ये किसके कारण होता है? जब जल की कमी हो जाती है मानव के शरीर में तो उसी को हम कह देते हैं निर्जलीकरण या डिहाइड्रेशन। आगे आता है चावल, सेब, संतरा और दालों में कौन से विटामिन की मात्रा सबसे अधिक होती है? तो ये प्रोटीन की मात्रा इसमें सबसे अधिक होती है, ठीक है। आगे, एक वयस्क मानव में सामान्यतः कितने दांत होते हैं? कितने चवर्णक? तो ये बारह चवर्णक दांत होते हैं। कितने चवर्णक दांत होते हैं? बारह। फिर आता है हेपेटाइटिस जो है ये जिगर का रोग होता है। कहाँ का रोग होता है? ये जिगर का रोग होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आमाशय, आमाशय रस में क्या होता है? कौन सा अम्ल? इसमें हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है। अभी हमने जठर रस में ऊपर पढ़ा था, उसमें कौन सा था? उसमें रेनिन एंजाइम था, ठीक है। आगे, प्रोटीन शरीर में ऊतक निर्माण के लिए आवश्यक होता है। तो ऊतक का निर्माण के लिए क्या आवश्यक होता है? ये प्रोटीन होता है। फिर आता है दालें प्रोटीन का उत्तम स्रोत होती हैं। आगे, मक्खन तेल में परिक्षिप्त पानी होता है। मक्खन क्या होता है? वाटर इन ऑयल इमल्सन, ठीक है, मतलब तेल में परिक्षिप्त पानी को ही हम मक्खन बोलते हैं। आता है शहद में मुख्यतः कार्बोहाइड्रेट होता है। पाचन क्रिया के दौरान प्रोटीन एमिनो अम्ल में बदल जाता है। जब पाचन होता है तो प्रोटीन किसमें चेंज हो जाता है? ये एमिनो अम्ल में हो जाता है। फिर आता है विटामिन बी सिक्स का दूसरा नाम क्या है? बहुत पूछा जाता है, पायरिडॉक्सिन। पायरिडॉक्सिन किसका है दूसरा नाम? ये बी सिक्स का है। फिर विटामिन बी सिक्स का प्रमुख स्रोत कौन-कौन सा है? दूध, ईस्ट, अनाज, मांस, जिगर, ये सब किसके हैं? ये सब बी सिक्स के एग्जाम्पल हैं। आगे आयरन की कमी, आयरन की कमी से क्या होता है? इसे हम एनीमिया कहते हैं और हिंदी में अरक्तता कहते हैं। किसकी कमी से होता है? आयरन की। बी टू का पूरा नाम क्या है? तो इसका नाम है राइबोफ्लेविन, ठीक है। फिर दूध, पनीर, पत्तेदार सब्जियां, फलियां, टमाटर, ईस्ट, मशरूम, इनमें कौन सा विटामिन होता है? बी टू होता है, ठीक है। और जो धूप होती है सुबह की, उसमें कौन सा विटामिन होता है? विटामिन डी होता है।
विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? तो ये है कैल्सीफेरॉल। ये वसा में विलेय विटामिन है, ठीक है, ये वसा में है, अभी हम बताएंगे नीचे। फिर आता है आगे, आगे देखते हैं, विटामिन डी कैल्शियम के अवशोषण में सहायक होता है, जिससे हड्डियां मजबूत बनती हैं, ठीक है। आता है विटामिन डी की कमी से क्या होता है? रिकेट्स होता है। और प्रौढ़ों में क्या, बच्चों में क्या होता है? रिकेट्स होता है। और प्रौढ़ों में क्या होता है? ये ऑस्टियोमलेशिया होता है। तो ऑस्टियोमलेशिया किसकी कमी से होता है? विटामिन डी की कमी से। और बच्चों में रिकेट्स होता है विटामिन डी की कमी से, ठीक है। रिकेट्स को ही हम सूखा रोग भी बोलते हैं। फिर आता है विटामिन डी मक्खन, घी, अंडे, मछली के तेल, इन सब में पाया जाता है। मछली का तेल बहुत पूछा जाता है, इसमें कौन सा विटामिन होता है? तो विटामिन डी। आता है तंबाकू में क्या पाया जाता है? तो निकोटीन, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे आगे आता है मानव शरीर के लिए उपयोगी तेरह प्रमुख विटामिन में चार वसा में घुलनशील होते हैं। कौन कौन से? ए डी ई के जो हैं ये वसा में घुलनशील होते हैं, जबकि नौ जल में से घुलनशील विटामिन कौन से हैं? ये सब होते हैं बी सी। कुल मिलाकर हमें याद रखना है बी प्लस सी जो होते हैं ये जल में घुलनशील होते हैं, जबकि जो ए डी ई के ये जो होते हैं ये जल में घुलनशील नहीं होते हैं, ठीक है। चलिए, ये जल में नहीं होते तो किस में होते हैं? ये वसा में होते हैं और ये जल में होते हैं। फिर आता है छिली हुई सब्जियों को धो देने से, अगर छिली हुई सब्जियां हैं उनको अगर हम धो देते हैं तो धो देते हैं तो कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है? विटामिन सी नष्ट हो जाता है तथा जल में घुल घुलनशील अणु विटामिन निकल जाते हैं। आता है स्कर्वी रोग किसकी कमी से होता है? विटामिन सी की कमी से। आगे चलते हैं, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो ये है एस्कॉर्बिक एसिड और ये जल में विलेय होता है, अभी हमने ऊपर पढ़ा है। फिर आता है साइट्रस फल किस किसको किस किसमें पाया जाता है, कौन कौन से होते हैं? नींबू, संतरा, मौसमी, जो खट्टे फल होते हैं उसमें सिट्रस फल कहते हैं, ठीक है। आंवला, टमाटर, पत्तेदार सब्जियां आदि में कौन सा विटामिन होता है? इसमें विटामिन सी होता है। विटामिन बी की कमी से क्या होता है? Beri beri. Vitamin B twelve की जो दूसरा नाम है बहुत पूछा जाता है, साइनोकोबालामिन है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। बी ट्वेल्व का प्रमुख घटक क्या है? कोबाल्ट है, ये भी बहुत पूछा जाता है। आगे बढ़ते हैं, आगे आता है विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? तो ये रेटिनॉल है और यह मानव शरीर में संक्रमण रोकने में मदद करता है। और ये कहाँ पाया जाता है सबसे ज़्यादा? ये हमारे शरीर में यकृत में होता है। गाजर में विटामिन ए प्रचुर मात्रा में होता है। किसमें विटामिन ए होता है सबसे ज़्यादा? गाजर में।
आता है विटामिन ए की कमी से रतौंधी और जीरोप्थैल्मिया होता है। कौन कौन सा? जीरोप्थैल्मिया किसमें होता है? विटामिन ए में, और रतौंधी विटामिन ए में। विटामिन ई का प्रमुख स्रोत क्या है? तो तेल, गेहूं, अंडों की जर्दी, सोयाबीन। सोयाबीन याद रखना, सोयाबीन में कौन सा विटामिन होता है? विटामिन ई होता है। आगे विटामिन ई की कमी से जनन क्षमता में कमी आ जाती है, ये बहुत पूछा जाता है, याद रखिएगा। जननांग तथा पेशियां कमजोर होती हैं, किसकी वजह से? विटामिन ई की। आगे बढ़ते हैं, आगे आ जाता है विटामिन के रक्त के स्कंदन में सहायक है। इसका रासायनिक नाम क्या है? फिलोक्विनोन है। क्या है इसका रासायनिक नाम? फिलोक्विनिन है, क्विनोन है। ठीक है, फिर आता है vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के, ये वसा में घुलनशील है, अभी ऊपर पढ़ चुके हैं। ए डी ई के जो हैं ये सब क्या है? ये वसा में घुलनशील हैं। आगे सिट्रिक एसिड मुख्यतः साइट्रस फलों में पाया जाता है, जैसे नींबू, संतरा, मौसमी, इन सब में। आता है मछलियों के यकृत तेल में कौन सा विटामिन होता है? डी, अभी ऊपर पढ़ चुके हैं। प्रातःकालीन धूप में कौन सा होता है? ये भी विटामिन डी होता है, पढ़ चुके हैं हम, हम ना। आगे निशांधता रतौंधी जिसको हम कहते हैं, ये किसकी कमी से? विटामिन ए की कमी से। आगे आंवला जो है इसमें कौन सा विटामिन होता है? Vitamin C. फिर आता है साग, जिसे हम हरी सब्जी बोलते हैं, इसमें जो सबसे अधिक पाया जाने वाला तत्व होता है वो लोहा होता है, आयरन होता है। ठीक है, फिर सामान्यतः मूत्र जो होता है वो कैसा होता है? ये हल्का अम्लीय होता है। कैसा होता है? हल्का अम्लीय होता है। मूत्र का हल्का पीला रंग उसमें उपस्थित यूरोक्रोम के कारण होता है। फिर नेक्स्ट पॉइंट आता है पक्षियों में मूत्र उत्सर्जन यूरिया के रूप में ना होकर यूरिक अम्ल के रूप में होती है। किसके रूप में? यूरिक अम्ल के। निर्जलीकरण के दौरान आमतौर पर शरीर से सोडियम क्लोराइड की हानि होती है। ठीक है, याद रखिएगा। सोडियम क्लोराइड की पूर्ति ओआरएस घोल के द्वारा होती है। मूल सॉरी मूत्र के स्रावण को बढ़ाने वाली औषधि को डाइक्यूरेट कहते हैं, डाइक्यूरेटिक कहते हैं। मानव में गुर्दे का रोग क्या होता है, किसके कारण? ये कैडमियम प्रदूषण से होता है, जिसे हम इटाई इटाई रोग कहते हैं। बहुत पूछा जाता है इटाई इटाई रोग किसकी वजह से होता है, तो कैडमियम, कैडमियम के कारण। आगे स्वेदन, जिसे शरीर के तापमान को विनियमित करने के लिए आवश्यक होता है, क्या होता है ये स्वेदन जो है, जैसे गर्मियों में जो ये पसीना निकलता है ना, उसी को कहते हैं स्वेदन। ठीक है, ये अपने बॉडी के टेम्परेचर को संतुलित करता है। आगे है गुर्दे जब सही ढंग से काम करना बंद हो जाते हैं तो रक्त का शोधन, जिसे हम डायलिसिस की प्रक्रिया कहते हैं, बहुत पूछा जाता है, बहुत पूछा जाता है। ठीक है, याद रखिएगा, अपोहन या डायलिसिस की प्रक्रिया किसमें होती है, तो गुर्दे में होती है। किसमें? वृक्क में। वृक्क के काम ना करने पर रक्त में नाइट्रोजनी अपशिष्ट जमा होने लगता है। ठीक है, कौन सा जमा होने लगता है? ये नाइट्रोजनी अपशिष्ट। फिर आता है वयस्क मनुष्य के शरीर में कितनी हड्डियाँ होती हैं? 206। शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? फीमर, जिसे हम उरु अस्थि बोलते हैं। कहाँ पाई जाती है ये? जांघ में। और सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? स्टेपीज होती है, ये कान में होती है और ये कहाँ पर? मध्य कर्ण में। कहाँ पर? मध्य कर्ण में। आगे, मनुष्य में कुल कितनी जोड़ी मान पसलियाँ होती हैं? पसलियाँ की पूछी है तो बारह बारह जोड़ी पसलियाँ होती हैं, मतलब चौबीस पसलियाँ होती हैं, ठीक है। कशेरुकाओं से नई हड्डी के गठन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? जब नई हड्डी का गठन होता है तो ये अस्थि भवन कहलाता है, ठीक है। फिर आता है मानव शरीर में लगभग कितनी मांसपेशियां हैं? तो छः सौ छप्पन है, लगभग साढ़े छः सौ हड्डियां मांसपेशियां हैं, ठीक है। और पसलियां कितनी हैं? चौबीस। औसत मानव मस्तिष्क का जो वजन होता है ये होता है एक दशमलव तीन छः किलोग्राम, मतलब तेरह सौ तेरह सौ से चौदह सौ ग्राम का होता है मानव का मस्तिष्क, ये याद रखिए आप, ठीक है। इसके आसपास जितने ऑप्शन देगा वो ही करेक्ट होगा। आता है एम्फीबिया, जो कि उभयचर होता है, इसमें बही कंकाल नहीं होता है, ठीक है, याद रखिएगा बही कंकाल नहीं होता किसमें? जो उभयचर होते हैं, जिसे हम एम्फीबिया बोलते हैं। स्तनपायी, जिसे हम मैमल बोलते हैं, इसमें पसलियों की संख्या सबसे ज़्यादा होती है। मैमल्स जो होती हैं उसमें पसलियों की संख्या बहुत ज़्यादा होती है। फिर आता है नेक्स्ट, अकल दाढ़ या तीसरा दाढ़ उन दांतों के नाम है जो आखिरी में निकलते हैं। अधिकतर लोगों को चार अकल दाढ़ होती हैं। मानव शरीर में पाया जाने वाला सबसे अधिक कठोर पदार्थ क्या होता है? दंतवल्क, जिसे हम इनेमल कहते हैं। दांत के ऊपर जो ये टाइट टाइट होता है ना, जो आप लोग हाथ लगाकर देखेंगे तो उसी को हम कहते हैं इनेमल। कान में कितनी हड्डियां होती हैं? छह हड्डियां होती हैं। आता है सपाट अस्थियां, एक सेकेंड, हम्म शरीर की क्या बोल रहे हैं? सपाट अस्थियां कहाँ होती हैं? ये खोपड़ी में होती हैं। शरीर की सर्वाधिक प्रबल हड्डी क्या होती है? ये जबड़े की होती है। आगे, शरीर में श्वेत रुधिराणु मतलब डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य क्या होता है? शरीर के रोगों से रक्ष, रक्षा करना। फिर आता है लिम्फोसाइट कणिका विहीन श्वेत रुधिराणु होती हैं। यह श्वेत रुधिराणु की कुल संख्या क्या होती है? 20 से 40 प्रतिशत होती है। आता है एचआईवी विषाणु लिम्फोसाइट को नष्ट कर प्रतिरक्षा तंत्र को कमजोर कर देता है। याद रखिएगा एचआईवी जो विषाणु होता है विषाणु होता है ये प्रतिरक्षा तंत्र को कमजोर कर देता है। आगे आते हैं विसरण प्रक्रिया द्वारा श्वास के दौरान गैसें रुधिर में प्रवेश करती हैं और फिर उसे छोड़ती हैं। आगे बढ़ते हैं, हीमोग्लोबिन रुधिर की लाल रक्त कणिकाओं में पाया जाता है। हीमोग्लोबिन किसमें? लाल रक्त कणिकाओं में। और ये प्रोटीन है जिसमें लोहा पाया जाता है, ठीक है। फिर आता है लाल रुधिर कणिकाओं में हीमोग्लोबिन नामक पदार्थ होता है जिसके कारण रक्त का रंग जो है लाल होता है। रक्त में मूत्राम्ल के उच्च स्तर के कारण जोड़ों पर यूरिक एसिड क्रिस्टल एकत्र हो जाने के कारण गाउट रोग, जिसे हम एक प्रकार का गठिया रोग कहते हैं, ये हो जाता है। किसकी वजह से? यूरिक एसिड जो है अपने पैरों में जमा हो जाता है मूत्राम्ल के उच्च स्तर के कारण, ठीक है। आता है अधिवृक्क ग्रंथि, जिसे हम एड्रिनल ग्लैंड कहते हैं, ग्लैंड कहते हैं, ये रक्तचाप से है इसका संबंध, ठीक है। आगे मनुष्य में श्वसन रंजक हीमोग्लोबिन होता है जिसका रंग क्या होता है? लाल। एंटीजन अनुपस्थित होने के कारण रक्त समूह ओ को सर्वदाता रक्त समूह कहते हैं। किसके कारण? क्योंकि इसमें एंटीजन होता नहीं है, ठीक है। रक्त समूह ए बी को सर्वग्राही समूह कहते हैं क्योंकि इसमें एंटीबॉडी नहीं होती। बहुत याद अच्छे से समझिएगा, इसमें ए बी लिखा है तो याद रखिए ए बी नहीं होगा इसमें, जिसमें ए बी लिखा है उसमें ए बी नहीं होगा, मतलब एंटीबॉडी इसमें नहीं होगी। ट्रिक बता रहे हैं ये, ऐसा है नहीं है, जबकि ये ओ जिसमें लिखा होगा उसमें एंटीजन उपस्थित नहीं होगा, याद रखिएगा, ट्रिक है। आगे रक्त को चार समूह में बांटा गया है, ए बी, ए बी और ओ। ओ को सर्वदाता कहते हैं, सर्वग्राही ए बी को कहते हैं। मानव का सामान्य रक्तदाब क्या होता है? 80 से 120 मिलीमीटर, ठीक है, पारा। फिर आता है जिसमें 80 मिमी पारा डायस्टोलिक और 120 पारा जो होता है वो सिस्टोलिक होता है। देखिए सिस्टोलिक कितना होता है? 120 होता है, और जो डायस्टोलिक होता है वो कितना होता है? वो 80 होता है, ठीक है। आगे रक्तदाब को क्या कह, किसके द्वारा मापते हैं? स्फिग्मोमैनोमीटर के द्वारा। यदि शरीर में रक्तदाब कम होता है तो एड्रीनल ग्रंथि से, किससे? एड्रीनल ग्रंथि से एड्रीनिन हार्मोन्स निकलता है जो रक्तदाब को बढ़ा देता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हाइपरटेंशन शब्द का प्रयोग उच्च रक्तचाप के लिए करते हैं। यदि मानव शरीर में रक्त की अपर्याप्त आपूर्ति हो तो इसे क्या कहते हैं? इस्कीमिया कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? इस्कीमिया कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, रुधिर में हेपेरिन नामक प्रतिस्कंदक पदार्थ तरल व सॉल दशा में रहता है। फिर आता है हेपेरिन को एंटीथ्रोम्बिन कहते हैं। यह एक संयुक्त पॉलीसैकेराइड है। क्या है ये? पॉलीसैकेराइड है। इसकी वजह से रुधिर में थक्का नहीं जम पाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो आता है मानव रुधिर में कोलेस्ट्रॉल का स्तर जो होता है वो 180 से 200 mg तक होता है। अगर इसका स्तर 200 mg से ज़्यादा हो जाता है तो यह धमनियों पर जमा होने लगता है। इसे एस्थेरोस्क्लेरोसिस कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। स्वस्थ मनुष्य में लगभग कितना 5 से 6 लीटर रुधिर होता है, जिसका पीएच मान कितना होता है? 7.4 होता है। यह एक संयोजी तरल ऊतक होता है। ये दो भागों से मिलकर बनता है, प्लाज्मा 55 प्रतिशत और रुधिराणु 45 प्रतिशत। मानव में लाल रुधिर कणिकाओं का औसत जीवन काल जो होता है वो लगभग 100 से 120 दिन तथा इनकी संख्या कितनी होती है? चौवन लाख घन मिलीमीटर होती है। पहली बार रुधिर परिसंचरण की व्याख्या किसने की थी? ये इंपॉर्टेंट है, विलियम हार्वे ने। ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तरल संयोजी ऊतक होता है और ये भी जितने पॉइंट है सब इंपॉर्टेंट है, एक दो को छोड़कर बीच में। आगे लसिका कोशिकाएं जो हैं वो रोगों का प्रतिरोध करने में सहायता करती हैं। आगे हृदय शरीर का एक ऐसा अंग है जो कभी विश्राम नहीं करता है, ठीक है, हमेशा गतिशील रहता है। फेफड़े से हृदय के लिए रक्त ले जाने वाली रुधिर वाहिका को क्या कहते हैं? फुफ्फुस। बहुत इंपॉर्टेंट है, फेफड़े से हृदय को ले जाएगी तो ये फुफ्फुस है। रक्त के थक्का जमने का कारण क्या है? ये थ्रोम्बिन है। डॉक्टरों द्वारा प्रयोग किए जाने वाला स्टेथोस्कोप जो होता है ये ध्वनि का परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। फिर आता है एक्यूपंक्चर, सुइयों के माध्यम से उपचार विधि होती।
आगे बढ़ते हैं तो आ जाता है मानव रक्त प्लाज्मा में पानी का प्रतिशत जो होता है वो इक्यानवे से बानवे प्रतिशत होता है। किसका? पानी की जो मात्रा होती है वो इक्यानवे से बानवे प्रतिशत। शल्य चिकित्सा के लिए कृत्रिम हृदय का प्रयोग सर्वप्रथम जो किया था माइकल दी वैकी ने किया था। कृत्रिम हृदय के लिए जो प्रयोग हुआ था वो माइकल दी वैकी ने किया था। किसमें? शल्य चिकित्सा में। पेसमेकर किससे संबंधित है? बहुत पूछा जाता है। ये दिल की धड़कन को नियमित करता है। हीमोफीलिया रोग विलंबित रक्त स्कंदन से संबंधित है। आगे बढ़ते हैं, फास्ट चलेंगे। प्रतिदिन हमारे हृदय के कपाट वाल्व लगभग कितने बार? ये सौ हजार बार खुलते हैं और बंद होते हैं। लाल रुधिर कणिकाओं का उत्पादन अस्थिमज्जा द्वारा होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर रक्त एक कैसा है? ये तरल संयोजी ऊतक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा जाता है। आगे, सामान्य वयस्क व्यक्ति के हृदय का वजन कितना होता है? हृदय का वजन 300 ग्राम होता है और मस्तिष्क का भी हमने ऊपर पढ़ा है 1300 से लेकर 1400 ग्राम होता है। फिर हृदय के संकुचन एवं शिथिलन को सम्मिलित रूप से हृदय की धड़कन कहते हैं, ठीक है। आगे आता है, एक वयस्क व्यक्ति का हृदय सामान्य अवस्था में बहत्तर से पचहत्तर बार प्रति मिनट तथा भ्रूण की अवस्था में डेढ़ सौ बार प्रति मिनट होता है। मतलब जब भ्रूण होता है, बच्चा होता है, तब उसमें कितना टाइमिंग होती है, वो डेढ़ सौ बार प्रति मिनट होता है और जो वयस्क मानव होता है उसमें
बहत्तर से पचहत्तर बार। हृदय का काम रुधिर को शरीर के विभिन्न अंगों में पंप करना होता है। किसका? हृदय का। मानव हृदय चार कक्षों में बटा होता है। आगे ईसीजी बहुत पूछा जाता है, एक ईईजी पूछा जाता है और एक ईसीजी। ईसीजी जो होता है इसका पूरा नाम होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, ठीक है। ये जो है ये किससे संबंधित होता है? ये हृदय की गति से संबंधित होता है। दूसरा है हृदय तथा उससे संबंधित बीमारियों का अध्ययन क्या कहलाता है? कार्डियोलॉजी। हृदय की मांसपेशियों को कम रक्त पहुंचने या बिल्कुल भी रक्त न पहुंचने की वजह से क्या होता है? ये दिल का दौरा पड़ जाता है। जब रक्त नहीं पहुंच पाता है, आपूर्ति नहीं हो पाती है, तो क्या होता है? दिल का दौरा पड़ जाता है। पीयूष ग्रंथि को ही हम मास्टर ग्रंथि के नाम से जानते हैं, ठीक है, बहुत पूछा जाता है। आगे पीयूष ग्रंथि जो है वो शरीर की सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि है। सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? ये पीयूष ग्रंथि है। मानव शरीर की सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि कौन सी है? अग्न्याशय। बहुत पूछा जाता है, याद रखिएगा, सारे पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट हैं। यकृत स्तनपायी में पाई जाने वाली सबसे बड़ी ग्रंथि तथा सबसे बड़ा आंतरिक अंग है, ठीक है। आगे थायराइड हमारी गर्दन में वायुनाल के शीर्ष पर, शीर्ष भाग पर स्थित होती है। थायराइड से थायरॉक्सिन नामक हार्मोन निकलता है, जिसका काम क्या होता है? उपापचयी दर को बढ़ाना। आगे। आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? ये घेंघा रोग होता है। इंसुलिन में जिंक पाया जाता है। क्या पाया जाता है? जिंक पाया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे पॉइंट अच्छे से पढ़िएगा। इंसुलिन का आविष्कार किसने किया था? तो बैटिंग और बेस्ट ने किया था, ठीक है। कब किया था ये नहीं पढ़ना। आगे ऑक्सीटोसिन एक स्तनपायी हार्मोन है और यह प्रो मतलब ऐसा है <clears throat> ऑक्सीटोसिन जो देखिए दो टाइप के हार्मोन होते हैं हमारे शरीर में, ठीक है। एक होता है ऑक्सीटोसिन होता है और एक कौन सा होता है, एक होता है प्रोलैक्टिन। तो ऑक्सीटोसिन जो होता है वो जो स्तन स्तन मतलब दूध निकलने के लिए होता है ऑक्सीटोसिन, और जो प्रोलैक्टिन होता है वो दूध बनने के लिए होता है, ठीक है, ये होता है। आगे अधिवृक्क ग्रंथि एड्रिनल से एड्रेनालिन और नार एड्री एड्रेनल क्या बोल रहे हैं, अधिवृक्क ग्रंथि जो है एड्रिनल से एड्रेनालिन और नार एड्रेनलिन नामक हार्मोन निकलते हैं जो शरीर को उत्तेजित करते हैं। इसे संघर्ष या पलायन हार्मोन भी कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। फिर है नरलिंग हार्मोन को एंड्रोजन के नाम से भी जाना जाता है। मुख्य नरलिंग हार्मोन को टेस्टोस्टेरोन, देखिए ये जो एंड्रोजन है और टेस्टोस्टेरोन है ये सब पुरुषों में पाए जाते हैं, ठीक है, इतना याद रखना है। आगे वृद्धिकर हार्मोन क्या है? पीयूष ग्रंथि को ही वृद्धिकर हार्मोन कहते हैं। ग्रेव की बीमारी थायराइड की थायराइड की अति सक्रियता के कारण होती है। पेप्सिन एक पाचक एंजाइम है। क्या है ये? एक एंजाइम है, पाचक एंजाइम। श्वेत ग्रंथियां स्तनी वर्ग के प्राणियों के त्वचा में पाई जाती हैं। श्वेत ग्रंथियों का मुख्य कार्य तापमान नियंत्रण होता है, ऊपर पढ़ चुके हैं। आगे स्त्री का मासिक चक्र जो होता है वो 28 दिन का होता है। आयोडीन की पूर्ति आयोडीन युक्त नमक, मछली, हरी पत्तेदार सब्जियां खाने से होता है। शरीर में इंसुलिन की कमी से क्या होता है? मधुमेह, डायबिटीज़ या मेलिटिस रोग हो जाता है। ठीक है, एस्ट्रोजन जो है ये देखिए स्त्रीलिंग हार्मोन होता है, बहुत पूछा जाता है। एंड्रोजन अभी हमने पढ़ा, ऊपर हमने पढ़ा एंड्रोजन और एक कौन सा पढ़ा था, टेस्टोस्टेरोन, ये पुरुष में होते हैं। और एस्ट-, एस्ट्रोजन जो होते हैं, एस्ट्रोजन और प्रोलैक्टिन और ये सब जितने होते हैं ये सब किसमें, स्त्रीलिंग में होते हैं। आगे पीनियल, पीनियल ग्रंथि मस्तिष्क में होती है। अंडाशय केवल स्त्रियों में पाया जाता है। और तंत्रिका कोशिका जो है ये तंत्रिका तंत्र में स्थित एक उत्तेजनीय कोशिका होती है। ठीक है, वर्णांधता एक अनुवांशिक बीमारी है, बहुत पूछा जाता है। वर्णांधता कैसी बीमारी है? आनुवांशिक, जिसमें मनुष्य लाल और हरे रंग में, बहुत पूछा जाता है ये किस कलर में भेद नहीं कर पाता है, तो लाल और हरे में अंतर नहीं कर पाता। इसको सबसे पहले हार्नर ने खोजा था। किसने खोजा था? हार्नर ने। यह कुल जनसंख्या के लगभग 8% लोगों को होती है। क्या ये वर्णांधता की बात हो रही है? किसने खोजा था सबसे पहले? हार्नर ने। 8% लोगों को ये बीमारी होती है। आगे अभी हमने ऊपर पढ़ा था ईसीजी, अब आ गया ईईजी। ईसीजी का पूरा नाम था इलेक्ट्रोकार्डिकल कार्डियोग्राम। ठीक है, इसका जो पूरा नाम है ईईजी का तो इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफी होता है। ठीक है, इसका जो यूज़ होता है ये मस्तिष्क के लिए होता है, इतना याद रखिए। ईईजी किससे संबंधित है? मस्तिष्क से। और ईसीजी जो हम और जो अभी हमने ईसीजी पढ़ा था ये हमारे मस्तिष्क, सॉरी, ये हमारे हृदय से संबंधित है। अरे चल क्यों नहीं रहा, ये हमारे, ये जो ई, ये जो अभी हमने ईसीजी पढ़ा था ये हमारे हृदय से संबंधित है। ठीक है, आगे देखते हैं। जन्म के बाद मानव के तंत्रिका ऊतक, मानव सॉरी जन्म के बाद मानव के तंत्रिका ऊतक में कोई कोशिका विभाजन नहीं होता है। किसी रोगी की जैविक मृत्यु या अर्थ, जैविक मृत्यु का अर्थ उसके मस्तिष्क के ऊतकों का मर जाना होता है। ठीक है, सबसे बड़ा <clears throat> आगे बढ़ के देखते हैं इसको। सबसे बड़ा एक कोशिकीय जीव कौन सा है? ये है सबसे बड़ा एक कोशिकीय जीव कौन सा है? ऐसे ऐसी टेबुलेरिया है। ठीक है, इसका नाभिक भी सबसे बड़ा होता है। ठीक है, आगे नीली व्हेल सबसे बड़ा शावक पैदा करती है, जिसकी लंबाई लगभग 24 फीट तथा वजन 4 टन होता है। व्हेल का गर्भावस्था काल एक वर्ष का होता है। व्हेल, सील, चमगादड़ ये सब क्या हैं? ये स्तनधारी वर्ग के हैं। बहुत पूछा जाता है व्हेल कैसा है? स्तनधारी वर्ग है। जबकि मत्स्य जो है ये पृथक वर्ग का है। ठीक है, आगे देखिए आ भी गया, व्हेल एक विशालतम स्तनधारी है। मानव जातियों के वर्गीकरण के लिए आंखों का प्रयोग नहीं किया जाता है। अकशेरुकी में नोटोकार्ड पृष्ठरज्जु अनुपस्थित होती है, जबकि कशेरुकाओं में जीवन की किसी न किसी अवस्था में नोटोकार्ड पृष्ठरज्जु उपस्थित होता है। पृथ्वी पर विशालतम जीवित पक्षी कौन है? ये शुतुरमुर्ग है, बहुत पूछा जाता है, यह अफ्रीका में पाया जाता है। आगे, शुतुरमुर्ग उड़ने में असमर्थ तथा तेज दौड़ने वाला पक्षी है। सबसे छोटा पक्षी कौन है? ये गुंजन पक्षी, जिसे हम हमिंग बर्ड बोलते हैं। वर्तमान में पाँच सेंटीमीटर आकार की बी हमिंग बर्ड संसार की सबसे छोटी चिड़िया या पक्षी है, जो कि कहाँ? क्यूबा में पाई जाती है। यह एकमात्र ऐसा पक्षी है जो आगे पीछे उड़ सकता है। बत्तख, राजहंस आदि पानी में तैरने वाले पंछियों में परा परांगुलियां आपस में जाल के द्वारा जुड़ी होती हैं। किसके द्वारा? जाल के द्वारा। चमगादड़ कार्डेटा संघ का है, बहुत पूछा जाता है चमगादड़ कैसे संघ का है, तो ये कार्डेटा संघ का है। इसमें पराश्रव्य ध्वनि को सुनने में क्षमता होती है। देखिए तीन तरह की ध्वनियाँ होती हैं, एक अपश्रव्य होती है, एक एक श्रव्य ध्वनि होती है, एक अवश्रव्य, एक सेकेंड शुरू से बताते हैं। एक होती है अवश्रव्य, दूसरी होती है श्रव्य, तीसरी होती है पराश्रव्य। तो जो जिस जो मतलब ये अवश्रव्य होती है वो होती है जीरो से बीस हर्ट्ज तक, ठीक है। और जो ये श्रव्य होती है वो होती है बीस हर्ट्ज, बीस हर्ट्ज से लेकर बीस हज़ार तक होती हैं। और ये जो होती है ये बीस हज़ार से आगे की होती हैं पराश्रव्य ध्वनियाँ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। डायनासोर सरीसृप वर्ग का प्राणी था जो एक जो कि ट्राइएसिक समय में पैदा हुए और क्री, क्रीटेशियस युग में विलुप्त हो गए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आगे आता है डायनासोर करोड़ों वर्षों तक पृथ्वी के सबसे प्रमुख स्थलीय कशेरुकी जीव थे। असम और नागालैंड के पहाड़ी वनों में पाए जाने वाला भारत का एकमात्र कपि कौन सा है? ये गिबन है। आगे व्हेल एक नियत तापी प्राणी है। क्या है ये? नियत तापी प्राणी है। आगे देखते हैं। आगे आता है नाभिकीय विकिरण का अत्यधिक दुष्प्रभाव पड़ने से जो है आंखों पर प्रभाव पड़ता है, ठीक है। आता है पैंथेरा टाइग्रेस, टाइगर को साधारण भाषा में क्या कहते हैं? बाघ। बाघ को 1972 से भारत के राष्ट्रीय प्राणी के रूप में जाना जाता है। अपघटक वे परपोषी जीव हैं जो मृत कार्बनिक पदार्थों या अपर अपरदों डेस्ट्रियस पर जीवित रहते हैं। इन्हें क्या कहते हैं? ये मृतोपजीवी कहते हैं, ठीक है। आगे आगे आता है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में पौधे वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड तथा मृदा से जल लेकर अपने भोजन का निर्माण क्लोरोफिल एवं सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में करते हैं। ये लगभग सभी को आता है। आगे संकटग्रस्त प्रजातियों को आईयूसीएन की रेड डाटा बुक में दर्शाया गया है, ठीक है। किसमें? रेड डाटा बुक में। आगे जीवाणु नाइट्रोजन चक्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। आगे महासागरीय पारिस्थितिकी तंत्र जो है सबसे स्थायी होता है, बहुत पूछा जाता है, याद रखिएगा। जल के भारी धातु प्रदूषण में सबसे अधिक योगदान क्या है? घरेलू मल जल का है। फिर नीलहरित शैवाल जो है ये मुक्त जीवी नाइट्रोजन यौगिकीकरण सूक्ष्म जीव होते हैं, ठीक है। फिर आता है पृथ्वी पर जीवाणु और कवक क्या है? ये अपमार्जक का कार्य करते हैं। फिर पारिस्थितिकी तंत्र में नाइट्रोजन का परिसंचरण किसके द्वारा होता है? जीवाणुओं के द्वारा होता है। आगे पारिस्थितिकी प्रणाली में जीव भू रासायनिक प्रणाली होती है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, इसको बिल्कुल से रट लीजिएगा, बहुत पूछा जाता है। फिर आता है आनुवांशिक लक्षणों के पीढ़ी दर पीढ़ी संचरण की विधियों और कारणों के अध्ययन को आनुवांशिकी कहते हैं, ठीक है, जेनेटिक्स कहते हैं। आनुवांशिकता के बारे में सर्वप्रथम जानकारी जो है किसने दी थी? अठारह में प्रोफे सॉरी ग्रेगर जॉन मेंडल ने दी थी, ठीक है। ग्रेगर जॉन मेंडल को ही आनुवांशिकता का पिता कहते हैं, सभी जानते हैं। आगे बढ़ते हैं। जीन जीवित प्राणियों की आनुवांशिक इकाई होती है, ठीक है। फिर आता है जीन शब्द की खोज जो है वो डेनमार्क के वनस्पति शास्त्री विलियम जॉनसन ने की थी। किसने? जॉनसन ने क्या बताया था? जीन बताया था। आगे डीएनए संरचना का सही मॉडल किसने दिया था? वॉटसन एंड क्रिक ने। बहुत पूछा जाता है डीएनए मॉडल किसने दिया? वॉटसन एंड क्रिक ने। फिर डीएनए को जीवन का रासायनिक ब्लूप्रिंट कहते हैं, बहुत पूछा जाता है डीएनए को क्या कहते हैं? रासायनिक ब्लूप्रिंट कहते हैं, और इससे व्यक्तियों की पहचान होती है। आगे मानव डिंब में गुणसूत्रों की संख्या क्या होती है? तेईस जोड़ी, मतलब टोटल कितने होते हैं? छियालीस होते हैं। मानव के अंगों के अतिरिक्त भाग हिस्से स्टेम कोशिकाओं द्वारा बने होते हैं। किसी शिशु के वंशगत जीनों की कुल संख्या माता और पिता के प्राप्त जीनों की संख्या के समान होती है। प्रथम एंटीबायोटिक बहुत पूछा जाता है, जो पहली एंटीबायोटिक थी क्या थी? पेनिसिलिन। इसकी खोज किसने की थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> पेनिसिलिन का जो उपयोग है ये किसमें किया जाता है? तो ये फफूंद द्वारा उत्पन्न रोगों के इलाज के लिए किया जाता है, ठीक है। आता है ट्यूबरक्लोसिस, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लो क्या बोल रहा है? जो ट्यूबरक्लोसिस है ये माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नामक जीवाणु के द्वारा संक्रमित होता है, ठीक है। फिर आता है ट्यूबरक्लोसिस जो है इसके लिए कौन सा टीका होता है? ये बीसीजी का टीका। आगे बढ़ते हैं। पीत ज्वर है जो ये एक वायरस से संक्रमण होता है और जो कि एडीज मच्छर के द्वारा फैलाया जाता है। फाइलेरिया के लिए वुचेरिया बैंक्रोफ्टाई नामक सूत्र कृमि उत्तरदायी होता है। आगे फाइलेरिया के कारण लसिका वाहिनी और ग्रंथियों में सूजन आ जाती है, इसे क्या कहते हैं? फाइलेरियासिस कहते हैं, ठीक है। आगे पोलियो पोलियो वायरस से बचाव के लिए पोलियो वैक्सीन का जो विकास किया था, बहुत पूछा जाता है ये। पोलियो वायरस की जो मतलब कि टीके की खोज की थी, किसने की थी? तो ये जॉन साल्क ने की थी, ठीक है। कब की थी ये नहीं पढ़ना। मुख के लिए जाने वाले पोलियो वैक्सीन का विकास किसने किया था? ये अल्बर्ट साबिन ने किया था, बहुत पूछा जाता है। तो ये जो पोलियो वैक्सीन हम लोग मुंह से पीते हैं, जो बच्चे पीते हैं, तो वो किसने किया था? तो ये अल्बर्ट साबिन ने। फिर आता है प्लेग एक प्रकार का क्या है? ये जीवाणु जनित है, बहुत पूछा जाता है। आगे चलते हैं, प्लेग जीवों के शरीर में पाए जाने वाले पिस्सू के माध्यम से फैलता है, यह एक संक्रामक रोग है, ठीक है। प्लेग से पीड़ित व्यक्ति के संपर्क में रहने से रोग दूसरों को भी हो जाता है, क्योंकि ये संक्रामक संक्रामक होता है। आता है एड्स। एड्स का पूरा नाम है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, ठीक है। ये एक रिट्रोवायरल रोग है। कैसा है ये? रिट्रोवायरल रोग है, ठीक है, जिससे व्यक्ति का प्रतिरक्षी तंत्र कमजोर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, एड्स की पहचान किसने की थी सबसे पहले, कहाँ पर? तो ये अमेरिका में हुई थी। कब हुई थी ये नहीं पढ़ो। एड्स समलिंगी और इतरलिंगी यौन संपर्क, रक्ताधान आदि के द्वारा होता है। दाद की बीमारी ट्राइकोफाइटॉन माइक्रोस्पोरम स्पोरम नामक कवक से होती है। किसी आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में देखते हैं आगे। किसी बीमारी के विरुद्ध प्रति प्रतिरोधात्मक क्षमता विकसित करने के लिए जो दवा खिलाई या पिलाई अथवा किसी अन्य रूप में दी जाती है उसे क्या कहते हैं? वैक्सीन या टीका कहते हैं। इस क्रिया को क्या कहते हैं? टीकाकरण कहते हैं। संक्रामण संक्रामक रोगों से रोकथाम के लिए टीकाकरण सर्वा सर्वाधिक प्रभावी और सस्ती विधि मानी जाती है, ठीक है। आगे, चेचक के टीके का जो टीकाकरण हुआ था वो जीवित प्रतिरक्षियों का समावेश किया जाता है, ठीक है। इसकी खोज बहुत पूछी जाती है, एडवर्ड जेनर ने की थी, ठीक है, याद रखिएगा। टिटनेस, टिटनेस किसके द्वारा? क्लॉस्ट्रीडियम टिटेनी द्वारा प्रसारित होता है। क्लॉस्ट्रीडियम टिटेनी एक क्या है? ये जीवाणु है। इस रोग के उपचार के लिए डीपीटी का टीका लगाया जाता है। किसका टीका लगाते हैं? डीपीटी का टीका। आगे रोहिणी, ये क्या है? ये एक गलघोटू या डिप्थीरिया है। ये किसके द्वारा फैलता है? ये जीवाणुओं के द्वारा फैलता है। आगे रोहिणी गले की एक बीमारी है, जबकि इन्फ्लुएंजा एक वायरस के द्वारा फैलता है, जिसे इन्फ्लुएंजा वायरस कहते हैं। सल्मोनेला टाइफी, ये बैक्टीरिया द्वारा टाइफाइड रोग उत्पन्न होता है। और पीलिया जो है ये यकृत का एक रोग है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। पीलिया जब हो जाता है तो कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो कौन सा? यकृत। पीलिया रोग में रुधिर में पित्तरंजक की मात्रा बढ़ जाती है और श्लेष्मिक झिल्ली तथा त्वचा का रंग पीला हो जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मलेरिया रोग प्लाज्मोडियम गण के प्रोटोजोआ परजीवी के माध्यम से होता है। मलेरिया सबसे प्रचलित संक्रामक रोगों में से एक है। मलेरिया के परजीवी का वाहक मादा एनाफिलीज मच्छर है। ठीक है, बहुत पूछा जाता है, याद रखिएगा, संक्रामक रोग है और ये मादा एनाफिलीज मच्छर है इसका वाहक। जुकाम, कॉमन कोल्ड एक वायरल संक्रामक से होने वाला रोग है जो किससे फैलता है? ये वायरस से फैलता है। आगे, लैक्टोज को दुग्ध शर्करा कहते हैं। किसको? लैक्टोज को। आगे, मक्खी का वैज्ञानिक नाम क्या है? ये मस्का डोमेस्टिका है। यह परजीवी नहीं होती है, ये याद रखिएगा, परजीवी नहीं होती है। यह मनुष्यों में हैजा, मिहादी बुखार, क्षय, अतिसार, प्रमेह, संग्रहणी, कोढ़, ये सब बीमारियां फैलाती है। आगे फीताकृमि, फैसियोला हेपेटिका, ये भेड़ की आंत में परजीवी के रूप में पाया जाता है। बहुत पूछा जाता है फीताकृमि कहाँ पाया जाता है, तो ये भेड़ की आंत में परजीवी के रूप में पाया जाता है। ठीक है, आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। दूध से, दूध के दही के रूप में जमने का कारण जो है वो है लैक्टोबैसिलस नामक ये एक जीवाणु है। आगे क्लोरोक्वी-, क्लोरोक्वीन नामक दवा जो है वो मलेरिया के उपचार में प्रयोग में लाई जाती है। फिर गोलकृमि या सूत्रकृमि एक मानव परजीवी है। कैसा है ये? मानव परजीवी है जो कि क्षुद्रांत में पाया जाता है। आगे इन्फ्लुएंजा विषाणु के द्वारा होता है, पूछा जाता है, याद रखिएगा। चिकन पॉक्स विषाणु के द्वारा, डिप्थीर-, डिप्थीरिया जो है ये एक संक्रामक रोग है, पूछा जाता है ये कि संक्रामक रोग कौन सा है, चार पांच चार ऑप्शन दे देगा, बोल देगा तो कहाँ ल-, क्या लगाना है, डिप्थीरिया। आगे बढ़ते हैं। एड्स वायरस, एड्स वायरस शरीर के प्रतिरक्षा तंत्र को नष्ट कर देता है, ये पूछा जाता है, याद रखिएगा, ये प्रतिरक्षा तंत्र को नष्ट कर देता है। संदूषित खाद्य पदार्थों के कारण फैलने वाला जो रोग है वो है आंत्रज्वर, जो मक्खियों के द्वारा फैलता है। किसके? मक्खियों के द्वारा। कौन सा रोग? ये आंत्रज्वर, जो कि संदूषित खाद्य पदार्थों से होता है। आगे एथलीट फुट्स रोग का जो कारण है ये कवक या फंगस होता है। ठीक है, फिर भूजल, पेयजल और बेहतर स्रोत है, और क्योंकि इसमें आर्सेनिक की मात्रा कम होती है, क्योंकि आर्सेनिक की मात्रा कम होती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। शहद की मक्खी का विष कैसा होता है? अम्लीय होता है, बहुत पूछा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। जो शहद की मक्खी होती है उसका जो विष होता है वो अम्लीय होता है। इसमें पेप्टाइड मेलिटिन उपस्थित होता है। क्या? मेलिटिन उपस्थित होता है। मधुमेह रोग को टीकाकरण द्वारा नियंत्रित नहीं किया जा सकता है।
रिडरपेस्ट रोग को पशुओं का महामारी रोग कहते हैं। रिंडरपेस्ट एक प्रकार के विषाणुओं वायरस के द्वारा होता है। आगे, यह फटे हुए खुर वाले पशु जैसे गाय, भैंस, बकरी जोगाली करने वाले दूसरे जानवरों में भयानक संक्रामक रोग होता है। उंगली के नाखून में विद्यमान प्रोटीन का नाम कैरोटीन, बहुत पूछा जाता है, याद रखिएगा कि नाखून में जो प्रोटीन पाया जाता है कौन सा, वो कैरोटीन होता है। मरीचिका जो कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण होता है, पूछा जाता है पूर्ण आंतरिक परावर्तन का उदाहरण है, ऑप्शन दे देगा तो उसमें क्या होगा, मरीचिका इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, जो कि ये दृष्टि भ्रम होता है। आगे आगे आ जाता है लास्ट में ब्रेल लिपि की खोज हुई थी, तो किसने की थी, लुइस ब्रेल ने की थी। ये कहाँ के थे, ये फ्रांस के थे। और लुइस ब्रेल दिवस भी बहुत पूछा जाता है, तो ये मनाया जाता है चार जनवरी को, ठीक है। तो यहाँ से हमने आज पूरी
तो हमें पढ़ना क्या है, आज हमें फिजिक्स कंप्लीट करनी है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला पॉइंट है न्यूटन के न्यूटन के प्रथम नियम के अनुसार प्रत्येक वस्तु अपनी स्थिति को बनाए रखना चाहती है, बिल्कुल सही बात है। फिर है न्यूटन ने अपनी पुस्तक प्रिंसिपिया, तो पूछा जाता है प्रिंसिपिया किसकी पुस्तक है, तो ये न्यूटन की पुस्तक है। इसमें कौन सा नियम दिया है, तो ये गुरुत्वाकर्षण का नियम दिया है। रेखीय संवेग संरक्षण निकल कर आता है किसके सूत्र से, तो ये किसके नियम से, ये न्यूटन के दूसरे और तीसरे नियम से निकलकर कौन सा वो आता है संरक्षण, ये रेखीय संवेग संरक्षण का नियम निकल के आता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे पॉइंट आता है जड़त्व के कारण ही पिंड अपनी अवस्था परिवर्तन का विरोध करता है। देखिए जो अभी हमने ऊपर न्यूटन का पहला नियम बताया है, इसी को हम जड़त्व का नियम भी कहते हैं, ठीक है। मतलब जो भी स्थिति है वो अपनी स्थिति, कोई भी वस्तु है वो अपनी स्थिति को बनाए रखना चाहती है, ठीक है, यही कहता है जड़त्व का नियम। आता है फिर आवेग का सूत्र आ जाता है, आवेग बराबर होता है बल गुणे समयांतराल, ठीक है, और बराबर संवेग परिवर्तन। समझ गए, आगे बढ़ते हैं। किसी वस्तु या पिंड में उसकी गति या वेग के कारण कार्य करने की क्षमता को क्या कहते हैं, गतिज ऊर्जा कहते हैं। जैसे बंदूक से दागी गई गोली में और तोप से छोड़े गए गोले में, चलते हुए वाहन में और घूमते हुए लट्टू में कौन सी ऊर्जा होती है, इसमें गतिज ऊर्जा होती है। चलें आगे, चलिए।
क्रिया एवं प्रतिक्रिया एक ही वस्तु पर क्रिया करते हैं और इसका परिणामी बल क्या होता है? शून्य होता है। ठीक है, तो क्रिया एवं प्रतिक्रिया एक ही वस्तु पर कार्य करते हैं और इसका परिणामी क्या होता है? शून्य। आता है गति का प्रथम नियम जो है वो क्या कहलाता है? जड़त्व का नियम, अभी हमने ऊपर बता दिया है। आगे बढ़ते हैं, पॉइंट टू पॉइंट चलेंगे, बिल्कुल भी स्लो नहीं, फास्ट वे में कंप्लीट एक क्लास में करना है हमें। ठीक है, आगे वोल्ट मापी द्वारा विभवांतर मापा जाता है। तरंग दैर्ध्य का मात्रक क्या है? ये एंगस्ट्रॉम है। एनीमोमीटर का उपयोग किसके लिए करते हैं? पवन का वेग मापने के लिए। ठीक है, शक्ति और ऊर्जा कैसी हैं ये राशियां? ये दोनों अदिश राशियां हैं। क्या है ये? अदिश राशियां हैं। ठीक है, आगे किसी विशेष दिशा में गतिशील वस्तु की स्थिति परिवर्तन को क्या कहते हैं? ये विस्थापन कहते हैं। ठीक है, विस्थापन किसे कहते हैं? किसी विशेष दिशा में गतिशील वस्तु की स्थिति परिवर्तन को विस्थापन कहते हैं। कैरेट में हम क्या मापते हैं? इसमें हम सोने की शुद्धता मापते हैं। किसकी? सोने की। फिर आता है बार। बार किसकी इकाई है? तो ये वायुमंडलीय दाब की इकाई है। ठीक है, एटमॉस्फेयर प्रेशर की। चलिए आगे, फिर आता है तोप फायरिंग करने के बाद न्यूटन का कौन सा नियम लगता है? ये ये तीसरा नियम लगता है। ठीक है, ये इसलिए पीछे की ओर धक्का मारती है। जब तोप का फायरिंग किया जाता है तो पीछे की ओर जब फायरिंग कर देते हैं तो जो तोप होती है वो पीछे की तरफ धकेलती है। तो किसकी वजह से? ये यहाँ पर कौन सा कार्य करता है? यहाँ क्रिया प्रतिक्रिया का काम करता है। फिर आता है एक फैदम का मान कितना होता है? तो छः फीट के बराबर होता है। एक फैदम जो है वो किसके बराबर होता है? छः फीट या फिर एक दशमलव आठ मीटर के लगभग बराबर होता है। आगे, वे भौतिक राशियां जिनका परिणाम, परिमाण और दिशा दोनों होते हैं, जिसमें परिमाण भी होता है और दिशा भी होता है, उसे क्या कहते हैं? सदिश राशियां कहलाती हैं। ठीक है, जैसे वेलोसिटी, वेग, बल, फोर्स, त्वरण, एक्सेलरेशन। ठीक है, ये होता है। समझ गए? चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे आता है वे भौतिक राशियां जिसका केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं होती, उन्हें क्या कहते हैं हम? अदिश। नाम से ही स्पष्ट है, अदिश, जिसमें दिशा नहीं हो। ठीक है, जैसे द्रव्यमान, तापमान, समय, इनमें कोई दिशा नहीं होती, इनका केवल परिमाण होता है। ठीक है, अच्छा हम एक चीज़ और बताते हैं आपको।
चलिए ठीक है, आगे बताएंगे, पहले पढ़ लीजिए। आता है किसी सदिश का परिमाण जो है वो धनात्मक हो सकता है, ऋणात्मक हो सकता है, शून्य हो सकता है। किसका? सदिश का याद रखिएगा, प्लस माइनस जीरो कुछ भी हो सकता है, ठीक है, किसका? सदिश का। फिर आता है चंद्रमा पर जो गुरुत्वाकर्षण बल होता है, जी का मान होता है, वो पृथ्वी के जी के मान का क्या होता है? एक बटे छः होता है, ठीक है। पृथ्वी का जो जी का मान है वो पृथ्वी मतलब चंद्रमा पर जो जी का मान होता है वो पृथ्वी पर जी के मान का कितना होता है? एक बटे छः होता है, ठीक है। चलें आगे, हम्म चलते हैं फिर आगे। चलिए आता है त्वरण का मात्रक क्या होता है? न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है, बहुत पूछा जाता है त्वरण का मात्रक क्या होता है? न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। और बल का मात्रक क्या होता है? ये न्यूटन होता है। तथा ऊष्मा, कार्य तथा ऊर्जा, इन तीनों का मात्रक क्या होता है? ये जूल होता है, बहुत पूछा जाता है, याद रखिएगा। आगे साइकिल सवार किसी मोड़ पर घूमता है तो कौन सा बल काम करता है? ये अभिकेंद्रीय बल होता है। देखिए अभी दो बल होते हैं, एक अभिकेंद्रीय बल होता है, दूसरा अपकेंद्रीय बल होता है, ठीक है। अभिकेंद्रीय बल जो होता है वो केंद्र की तरफ लगता है और अपकेंद्रीय बल जो होता है वो केंद्र से बाहर की तरफ लगता है। आगे अभी आएगा, समझाएंगे हम आपको। आगे बढ़ते हैं। अभिकेंद्रीय बल की दिशा क्या होती है? तो ये केंद्र की ओर होती है। अभिकेंद्रीय बल एम वी स्क्वायर बटे आर के बराबर होता है, जहां एम द्रव्यमान होता है, वी वेग होता है और आर त्रिज्या होती है, ठीक है। आगे जड़त्व आघूर्ण का जो एसआई मात्रक है वो क्या होता है? किलोग्राम मीटर स्क्वायर होता है। जो जल जड़त्व आघूर्ण होता है उसका मात्रक क्या होता है? बहुत पूछा जाता है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, किलोग्राम मीटर स्क्वायर होता है, ठीक है। आगे वृत्ताकार मार्ग पर गतिशील कण को वृत्त के केंद्र से मिलाने वाली रेखा एक सेकंड में जितने कोण घूम जाती है उसे उस कोण का क्या कहते हैं? कोणीय वेग कहते हैं, एंगुलर वेलोसिटी कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। किसी पिंड द्वारा किया गया कार्य बल और बल की दिशा में विस्थापन के गुणनफल के बराबर होता है, ठीक है। तो इसी को हम कहते हैं W बराबर F इंटू एस, ठीक है। समझते हैं आगे। जब किसी वस्तु में विशेष अवस्था के कारण कार्य करने की क्षमता आ जाती है उसे क्या कहते हैं? स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। फिर आता है एसआई प्रणाली में कितने मात्रक होते हैं मूल मात्रक? तो सात मूल मात्रक होते हैं, ठीक है। आता है metre, kilogram, second, kelvin, ampere और कैंडेला, ये मोल, ये सब क्या है? ये सात के साथ मूल मात्रक हैं, ठीक है। फिर आता है विद्युत जनित्र, जिसे हम जनरेटर बोलते हैं, ये यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत में बदल देता है। तो जो जनरेटर होता है वो किसमें बदल देता है? वो यांत्रिक को विद्युत में परिवर्तित करता है। ठीक है, बहुत पूछा जाता है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं तो ये विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। देखिए ये जो जनरेटर है वो किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ये विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर। ठीक है, किसी घड़ी के लोलक की लंबाई बढ़ा जाने पर तो आवर्तकाल क्या हो जाता है? ये बढ़ जाता है। आगे स्प्रिंग को अपनी सामान्य लंबाई पर वापस लौटने के लिए लगने वाले जो बल होता है वो कौन सा होता है? ये प्रत्यास्थ प्रत्यानन बल होता है। मतलब इंग्लिश में समझिए, इलास्टिक रेस्टोरिंग फोर्स कहते हैं इसको। ठीक है, तो स्प्रिंग को जब अपनी हम सामान्य स्थिति में लाते हैं तो उसको क्या कहते हैं? वो इलास्टिसिटी होती है। ठीक है, फिर आता है इलास्टिसिटी किसी वस्तु के पदार्थ का वह गुण होता है जिसके कारण वस्तु किसी मतलब डिफॉर्मिंग फोर्सेस, अब इसको हिंदी में किसी विरूपक बल मतलब डिफॉर्मिंग फोर्स के द्वारा उत्पन्न आकार या आकृति के परिवर्तन का विरोध करता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। वेग परिवर्तन की दर को हम क्या कहते हैं? तो ये त्वरण कहते हैं। वेग परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं? त्वरण कहते हैं। सीजीएस प्रणाली में इसकी इकाई क्या होती है? सेंटीमीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर होती है। क्या होती है? सेंटी, सेंटीमीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। फिर आता है घनत्व वह भौतिक राशि है जिस पर मात्रा में वृद्धि करने पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। ठीक है, तो घनत्व बहुत पूछा जाता है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, अपवाद है इसलिए। घनत्व तो ऐसी राशि है जिसमें मात्रा में अगर वृद्धि कर देते हैं तो उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। ठीक है, फिर आता है जड़त्व का नियम सर्वप्रथम किसने दिया था? बहुत इंपॉर्टेंट है, जड़त्व का नियम किसने दिया था? तो ये गैलीलियो ने दिया था। फिर आता है कार्य करने की दर को क्या कहते हैं? शक्ति या सामर्थ्य कहते हैं। शक्ति का जो सूत्र होता है वो याद कर लीजिए, P बराबर W अपॉन T होता है। ठीक है, यही लिखा है ये। आगे तापमान थर्मामीटर से नापा जाता है। किससे? थर्मामीटर से। 100 डिग्री सेल्सियस तापमान का मान, मान कितना होता है? 373 केल्विन होता है। दाब की एसआई इकाई क्या है? तो ये पास्कल होती है। द्रवों में पृष्ठ तनाव का कारण अणुओं के मध्य क्या होता है? ससंजक बल होता है। इंपॉर्टेंट है। ससंजक बल वह आकर्षण बल है जो एक ही प्रकार के अणुओं के बीच कार्य करता है, याद रखिएगा। आगे पृष्ठ तनाव द्रव की वह प्रकृति है जिससे द्रव अपना क्षेत्रफल न्यूनतम करने का प्रयास करता है। क्या करने का? न्यूनतम करने का। पानी से भरे गिलास के अंदर तैरते हुए बर्फ के टुकड़े के पिघल जाने पर जल का स्तर वही रहता है। देखिए बहुत पूछा जाता है ये। और बर्फ के टुकड़े द्वारा प्रतिस्थापित जल का जो आयतन है वो बर्फ के द्रव के आयतन के बराबर होता है। इसको बिल्कुल से रट लीजिए, कोई भी एग्जाम हो ये जरूर पूछा जाता है।
फिर आगे बढ़ते हैं तो आता है उत्प्लावी बल किसी वस्तु द्वारा हटाए गए तरल भार के बराबर होता है। यह सिद्धांत किसका है? ये आर्किमिडीज का सिद्धांत है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है, बहुत पूछा जाता है ये। फिर आता है पिघलने पर सामान्यतः ठोस के आयतन में वृद्धि होती है। क्या है? पिघलने पर सामान्यतः ठोस के आयतन में वृद्धि होती है, लेकिन बर्फ पिघलने पर क्या होती है? ये सिकुड़ती है। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। आता है यदि ठोस में कोई अशुद्धि विद्यमान है, क्या बोल रहा है? यदि ठोस में कोई अशुद्धि विद्यमान है तो उसका गलनांक कम हो जाता है, उसका गलनांक कम हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, सारे के सारे पॉइंट बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट हैं। पारा सीसे को नहीं भिगोता है, ठीक है, क्योंकि इसका ससंजक बल असंजक बल से अधिक होता है। जल में किसी डिटर्जेंट या साबुन को मिलाने से पृष्ठ तनाव कम हो जाता है। सारे इंपॉर्टेंट हैं पॉइंट, ठीक है, बिल्कुल रट लीजिए। संवहन की प्रक्रिया में ऊष्मा का संचरण अणुओं के वास्तविक स्थानांतरण के कारण होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। पानी की विशिष्ट ऊष्मा सर्वाधिक होती है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका मान क्या होता है? एक कैलोरी प्रति ग्राम डिग्री सेल्सियस या इकतालीस सौ अस्सी जूल प्रति ग्राम किलोग्राम डिग्री सेल्सियस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। किसी पदार्थ के एक ग्राम का तापमान एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को क्या कहते हैं? ये विशिष्ट ऊष्मा होती है, ठीक है। फिर संघनन वह प्रक्रिया है जिसमें वाष्प द्रव में परिवर्तित होने लगता है, ठीक है। जब हम जैसे भगोने में दूध वगैरह कुछ गर्म किया तो जब ऊपर प्लेट ढाक देते हैं तो जब प्लेट को अलग करते हैं तो उसमें कुछ बूंदें दिखाई देती हैं, है ना, बूंद दिखाई देती हैं। और जब वो वही वाष्प होती है वही द्रव में बदल जाती है ना, तो उसी को हम संघनन की प्रक्रिया कहते हैं, ठीक है। ताप बढ़ा, यहाँ पर पता है समझाने का टाइम नहीं है, केवल पॉइंट टू पॉइंट चल रहे हैं क्योंकि एग्ज़ाम का टाइम है। कोई भी पॉइंट कहाँ से क्या हो समझाने बैठेंगे तो पता नहीं कितनी लंबी क्लास हो जाएगी, इसलिए मैं पॉइंट बता रही हूँ। बाकी अलग से मैं प्लेलिस्ट एक बना दूँगी, मतलब आपको पढ़ाने के लिए एक मैं अलग से क्लास चलवा दूँगी, ठीक है। उसमें मैं पूरे पॉइंट मतलब हर चीज़ आपको पूरी क्लास कंप्लीटली पढ़वा दूँगी, ठीक है। चलिए फिर ताप बढ़ाने पर प्रत्यास्थ मान घटते हैं क्योंकि ताप बढ़ाने से पदार्थों की अवस्था में परिवर्तन हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
फ़ारेनहाइट पैमाने में शुद्ध जल का क्वथनांक कितना होता है? 212 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। आगे बढ़ते हैं, अत्यधिक शीत ऋतु में पहाड़ों पर पानी की पाइपलाइनें फट जाती हैं क्योंकि पानी जो है वो पाइप में जमकर फैल जाता है। ठीक है, बहुत पूछा जाता है कि पानी जमने पर फैल जाता है पाइपों में। फिर आता है तड़ित की चमक उसकी गर्जन सुनाई देने से पहले देखने में आती है क्योंकि प्रकाश की जो गति होती है वो ध्वनि की गति से अधिक होती है। ठीक है, आगे आगे किसी दर्पण से परावर्तन के पश्चात तरंग के आयाम में परिवर्तन होता है। तरंग का आयाम बदलता जाता, बदल जाता है। तरंग, इसको आगे देख लेते हैं, हाँ देख लेते हैं। तरंग का आयाम बदल जाता है, तरंग की आवृत्ति, तरंग दैर्ध्य व वेग में कोई परिवर्तन नहीं होता है। ठीक है, तो तरंग का आयाम बदल जाता है लेकिन आवृत्ति, तरंग, तरंग दैर्ध्य और वेग में कोई भी परिवर्तन नहीं आता है। आगे, कंपन करता हुआ कोई पिंड अपनी माध्य स्थिति से अधिकतम जितना विस्थापित होता है उसे ही हम आयाम कहते हैं। जैसे ये लटका है पेंडुलम, इसको जितनी ये चीज़ जितना ज़्यादा हो सकता है उसी को हम कहते हैं, मध्य स्थिति से जितनी ज़्यादा ऊपर तक जा सकता है उसको हम आयाम कहते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं। आगे आ जाता है, एक कंपन पूरा करने में लगा समय आवर्तकाल कहलाता है। ठीक है, एक आवर्तकाल, एक आवर्तकाल में तरंग द्वारा चली गई दूरी को क्या कहते हैं? ये तरंग दैर्ध्य कहते हैं। एक सेकंड में जितने कंपन होते हैं उसे आवृत्ति कहते हैं। ठीक है, आगे अवतल दर्पण का प्रयोग बहुत बहुत पूछा जाता है। ये अवतल दर्पण का जो प्रयोग है वो दाढ़ी बनाने में, गाड़ी के हेडलाइट, सर्च लाइट और सोलर कुकर में आँख, कान, नाक के डॉक्टरों द्वारा प्रयोग किया जाता है। तो कौन सा? ये अवतल दर्पण। प्रकाश का रंग जो है वो तरंग दैर्ध्य द्वारा निश्चित होता है। सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य किसकी होती है? लाल रंग की प्रकाश की। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे कम तरंग दैर्ध्य किसकी होती है? बैंगनी रंग की, क्योंकि इसका विचलन सबसे ज़्यादा होता है और इसका विचलन सबसे कम होता है। आगे देखते हैं, अधिक तरंग दैर्ध्य के कारण लाल प्रकाश अधिक दूर तक दिखाई पड़ता है, अतः सिग्नल लाल रंग के बनाए जाते हैं। ठीक है, विभिन्न स्थिति में उत्तल लेंस में प्रतिबिंब की लंबाई वस्तु की अपेक्षा छोटी, बराबर या बड़ी हो सकती है। उत्तल लेंस में प्रतिबिंब की लंबाई सदैव ही वस्तु की अपेक्षा छोटी होती है। ठीक है, मोटर वाहनों में पीछे देखने के लिए
मोटर वाहनों में पीछे देखने के लिए किस दर्पण का यूज होता है? ये कॉन्वेक्स का, मतलब उत्तल दर्पण का यूज होता है। ठीक है, आगे अवतल दर्पण के फोकस तथा वक्रता केंद्र के बीच रखी वस्तु का प्रतिबिंब कैसा बनता है? ये हमेशा उल्टा तथा वास्तविक बनता है। साथ ही इस दूरी में रखे हुए वस्तुओं का प्रतिबिंब बड़े आकार का बनता है, याद रखिएगा। आगे दंत चिकित्सकों के द्वारा जो यूज होता है दर्पण कौन सा? ये अवतल दर्पण होता है। ठीक है, फिर आता है नेक्स्ट पॉइंट, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। इको साउंड एक ऐसी तकनीक है जिसका प्रयोग सागर की गहराई मापने में होता है। क्या है ये? इको साउंडिंग। फिर आता है एसआई पद्धति में लेंस शक्ति की जो इकाई होती है वो क्या होती है? ये डायोप्टर होती है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। लेंस की क्षमता का मात्रक क्या होता है? डायोप्टर। फिर आता है न्यूनतम तरंग दैर्ध्य किसकी होती है? तो ये गामा किरणों की, जो गामा किरणें होती हैं उसकी न्यूनतम तरंग दैर्ध्य होती है, जिसका तरंग दैर्ध्य परिसर कितना होता है? देख लीजिए कितना कम होता है, दस की घात माइनस चौदह से लेकर दस की पावर माइनस दस तक होता है। फिर सर्वाधिक तरंग दैर्ध्य दीर्घ रेडियो तरंगों की होती है, सबसे ज़्यादा किसकी होती है? दीर्घ रेडियो तरंगों की होती है। और सबसे कम किसकी होती है? ये गामा तरंगों की। ऐसी त... आगे देख लेते हैं। ऐसी तरंगें जिनका ध्रुवीकरण नहीं हो सकता उन्हें क्या कहते हैं? अनुदैर्ध्य तरंगें कहते हैं, लॉन्गिट्यूडनल वेव्स। ठीक है, फिर आता है प्रकाश विद्युत चुंबकीय तरंगें हैं। विद्युत चुंबकीय तरंगों के लिए माध्यम का होना आवश्यक नहीं है, याद रखिएगा। आवृत्ति का जो मात्रक होता है वो क्या होता है? हर्ट्ज होता है। इसे हम चक्र प्रति सेकेंड भी लिख सकते हैं। आगे बिग बैंग सिद्धांत का मुख्य आधार क्या है? तो ये डॉपलर का प्रभाव जो सापेक्षिक गति की व्याख्या करता है। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे आता है दूरबीन से, जिसको हम टेलीस्कोप कहते हैं, टेलीस्कोप से दूर की वस्तुएं देखी जाती हैं और दूरबीन का वह प्रकाशिक यंत्र है जिसके द्वारा दूर की वस्तु का प्रतिबिंब आंख पर बड़ा दर्शन कोण बनाता है, जिससे कि वह वस्तु आंख को बड़ी दिखाई पड़ती है। ठीक है, दूरबीन के आविष्कारक कौन थे? तो ये गैलीलियो थे, इंपॉर्टेंट है। सर्वप्रथम रोमर ने प्रकाश की चाल का मापन किया था, याद रखिएगा। पानी में डूबी हुई छड़ अपवर्तन के कारण मुड़ी हुई दिखाई देती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। रेगिस्तान में यात्रियों को कुछ दूरी पर पानी होने का भ्रम होता है, इसे रेगिस्तान की मृग तृष्णा या मारीचिका कहते हैं। ठीक है, फिर आता है 20 हर्ट्ज से कम आवृत्ति वाली ध्वनि तरंगें क्या कहलाती हैं? ये अवश्रव्य तरंगें कहलाती हैं। और 20 हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति वाली तरंगें ये पराश्रव्य कहलाती हैं। ठीक है, और जो 20 से लेकर बीस हज़ार तक होती हैं
बीस हज़ार तक होती हैं, इनको हम श्रव्य तरंगें कहते हैं, याद रखिएगा। बीस हर्ट्ज से बीस किलो हर्ट्ज ये आ गया, यही बता रहे थे हम ऊपर, ठीक है, यही है। आगे, दूरदृष्टि दोष वाली आँख में नज़दीक की वस्तु को स्पष्ट देखने के लिए उत्तल लेंस वाले चश्मे का प्रयोग करते हैं। जिस जगह वायु का दबाव अधिक होता है वहाँ पर पानी का क्वथनांक भी अधिक होता है। जहाँ वायु दाब कम होता है वहाँ पर क्वथनांक कम होता है, बहुत पूछा जाता है, याद रखिएगा। आगे, प्रकाश का वेग किस पर निर्भर नहीं करता है? तो प्रकाश का वेग जो होता है वो टेम्परेचर पर निर्भर नहीं करता है। फिर आता है प्रारंभिक रंगों को मिश्रित करने पर जो रंग प्राप्त होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? वो द्वितीयक होते हैं या अनुपूरक इन्हीं को कहते हैं, ठीक है। आगे, मनुष्य द्वारा सुनी जा सकने वाली ध्वनि 20 से बीस हजार हर्ट्ज होती है, जिसे हम श्रव्य श्रव्य कहते हैं, जबकि कुत्ते व बिल्लियों द्वारा 20 किलो हर्ट्ज से ऊपर की ध्वनि सुनाई दे जा सकती है, जिसको हम क्या कहते हैं, इनको इनको हम पराश्रव्य ध्वनि कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। लेजर या प्रकाश के अन्य सुसंगत स्रोतों से दो प्रकाश बीम के व्यतिकरण से बने त्रिविमीय बिंब को क्या कहते हैं? ये होलोग्राफी कहलाता है। एक अपारदर्शक वस्तु का रंग इसके द्वारा रंग का परावर्तन के कारण होता है। फिर आता है लेजर का तात्पर्य light amplification by stimulated emission of radiation से होता है। बहुत पूछा जाता है, इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा। लेजर का लेजर का जो पूरा नाम है वो क्या है, सुनिए, एल से लाइट, ए से एम्पलीफिकेशन, एम्पलीफिकेशन बाय और स्टिमुलेट एस से हो गया, और एमिशन ऑफ एमिशन ई से हो गया, और ऑफ रेडिएशन आर से हो गया, ठीक है। तो light amplification by stimulation stimulated, sorry एक बार फिर से बोलते हैं, light application by stimulated emission of radiation, ठीक है, याद कर लीजिए, बहुत पूछा जाता है। फिर आता है नेक्स्ट, आगे देखते हैं, एक्स किरणों का उपयोग किसमें करते हैं? टूटी हड्डियों की तस्वीर बनाने में, ठीक है। फिर आता है बादलों वाली रात्रि खुले आकाश वाली रात्रि से गर्म क्यों होती है? क्योंकि ये इसका जो कारण होता है, एक शब्द में कहें तो ये पार्थिव विकिरण होता है, ठीक है। देखो जब बादल हो जाते हैं तो ये पता है ये चादर का काम करने लगते हैं, मतलब जो अंदर की गैसें होती हैं, जैसे चादर ओढ़ लेते हैं हम लोग, अगर हम चादर ओढ़ लिए तो जो अंदर की गैस होती है हमारी, मतलब जैसे हम सांस लेते हैं तो वो सांस बाहर निकल, मतलब चंद, चद्दर, चादर के अंदर ही, मतलब जब हम चादर ओढ़ लेते हैं तो जो हम गैस लेते मतलब छोड़ते हैं और जो हम गैस लेते हैं मतलब श्वास के द्वारा, तो वो केवल चादर के अंदर ही होती है। तो इस वजह से हम लोगों का दम घुटने लगता है ना। सेम यही कंडीशन बादलों के साथ होती है कि मतलब बादल जब ऊपर होते हैं तो वो चादर का काम करते हैं। मतलब जब हम लोग, जब हम लोग गैस लेते हैं और छोड़ते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ते हैं, ठीक है, तो ये सब जब होने लगता है तो ऐसे ही वैश्विक तापन होने, मतलब कि ये ताप बढ़ने लगता है, ठीक है। और जो बादल होता है वो चादर का काम करने लगता है। जब बाहर गैस नहीं जा पाएगी, जब चादर के बाहर ही नहीं जा पाएगी तो दम घुटने लगेगा, है ना। तो बस वही होता है कि ये यहाँ पर चादर का काम करने लगता है, कुचालक का, जो यहाँ से वहाँ ट्रांसफ़र नहीं हो पाता है, तो यहाँ पर गर्मी बढ़ने लगती है, घुटन होने लगती है, यही होता है कारण, ठीक है। अभी मैं पॉइंट वाइज समझा रही हूँ इसलिए मैं ज़्यादा अच्छे से कंप्लीट नहीं समझा पा रही हूँ और मेरे शब्द भी नहीं आ पा रहे हैं अभी, क्योंकि जब मैं स्टार्टिंग से पूरा अच्छे से कंप्लीट ही समझाऊंगी तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। मैं उसके लिए मतलब क्लास अलग से पढ़ाऊँगी, अभी तो ऐसा है कि फास्ट वे में, क्योंकि अभी पैट का एग्ज़ाम लगा हुआ है पास में, इसलिए। चलिए, आइंस्टीन को प्रकाश वैद्युत प्रभाव सिद्धांत के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था। फिर आता है लाउड स्पीकर एक ऐसा यंत्र है जो माइक्रोफोन से सर्वप्रथम ध्वनि ऊर्जा को किसमें, वैद्युत ऊर्जा में, और इसके बाद वैद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित करता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अधिवर्ष उसे कहते हैं जब फरवरी 29 दिन की हो जाती है, ठीक है। आगे, ट्रांसफार्मर विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है, ठीक है। हाँ, जिन पदार्थों से होकर विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती उन्हें क्या कहते हैं, विद्युत रोधी कहते हैं, जैसे लाख, सीसा, एबोनाइट, कास्ट, रबर, अभ्रक, सल्फर, शुष्क हवा, सिल्क, ठीक है। तो ये सब इनमें विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है। आगे, तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया था, बेंजामिन फ्रैंकलिन ने। कब किया था ये नहीं याद करना है। और इसमें जो तड़ित चालक में जो आ, किस धातु का बना होता है आप हमें कमेंट पर बताइए, फिर हम आपको लास्ट में बताएंगे, ठीक है। आता है ग्राहम बेल ने टेलीफोन का, लिस्टर ने, एक सेकेंड, ग्राहम बेल ने टेलीफोन का किया था और लॉर्ड लिस्टर ने एंटीसेप्टिक सर्जरी का आविष्कार किया था और आइंस्टीन ने ये सापेक्षता का सिद्धांत दिया था। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है।
टेलीफोन का आविष्कार किसने किया? ग्राहम बेल ने। और एंटीसेप्टिक सर्जरी का ये लॉर्ड लिस्टर ने। और सापेक्षता का सिद्धांत का ये आइंस्टीन ने किया था, याद रखिएगा। किसी चालक तार का प्रतिरोध तापमान बढ़ाने के साथ साथ क्या होता है, ये भी बढ़ता जाता है। फिर आता है शुद्ध पानी विद्युत का कैसा होता है, ये सुचालक होता है, इसमें करंट फ्लो हो जाता है। आता है धातुएँ अच्छी चालक होती हैं क्योंकि उनमें इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं और इलेक्ट्रॉन की वैलेंसी क्या होती है, वो निगेटिव होती है, ठीक है। आगे परमाणु वैद्युत क्या होते हैं, ये उदासीन होता है, ठीक है, परमाणु वैद्युत के उदासीन होता है। आता है सूर्य की असीमित ऊर्जा का जो स्रोत है वो नाभिकीय संलयन है, जिसे हम न्यूक्लियर फ्यूजन कहते हैं, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। किसी द्रव को उसके क्वथनांक से पूर्व उसके वाष्प में बदलने की क्रिया को क्या कहते हैं, इसे हम एवापोरेशन बोलते हैं, ठीक है, एवापोरेशन बोलते हैं, वाष्पीकरण बोलते हैं, ठीक है। आगे ट्रांस सॉरी ट्रांजिस्टर जो होती है उसमें दो डायोडों का एक संयोजन बना होता है। आता है वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में क्या होता है, नाइट्रोजन 78% होती है, 21% ऑक्सीजन होती है, 1% कार्बन होती है और कार्बन डाइऑक्साइड, ये सब ये सब होती हैं, याद रखिएगा। आगे जब किसी भारी नाभिक के टूटने से दो छोटे नाभिक बनते हैं तो विशाल मात्रा में ऊर्जा उत्सर्जित होती है, इस क्रिया को क्या कहते हैं, ये नाभिकीय विखंडन कहलाती है, याद रखिएगा। आगे आता है घर्षण से उत्पन्न जो होता है वो क्या होती है, ऊष्मा उत्पन्न होती है। फिर परमाणु के नाभिक का आकार कितना होता है, याद रखिएगा 10 की घातें माइनस पंद्रह मीटर के बराबर होती है। ओजोन क्या है, एक गैस है, यह समुद्र की सतह से 60 किलोमीटर की ऊंचाई पर पाई जाती है। और नॉर्मली अगर यहाँ पृथ्वी से देखा जाए, मतलब मतलब स्थल मंडल से अगर देखा जाए तो ये लगभग 33 किलोमीटर के आसपास होती है, 30 से 33 किलोमीटर के आसपास होती है। आगे स्ट्रेटोस्फीयर जिसे हम समताप मंडल कहते हैं, ये 18 से 20 किलोमीटर की ऊंचाई पर पाया जाता है, ठीक है। फिर आता है, एक सेकेंड, हमने अभी ऊपर ओजोन परत बताई ना, तो ये 30 से 33 नहीं, सॉरी ये 20 से 22 किलोमीटर है, ठीक है, हम वो पता नहीं कैसे क्या बोल गए, ठीक है, 20 से 22 किलोमीटर है। आगे सुपर कंडक्टर की जो चालकता होती है वो कितनी होती है, ये अनंत होती है। विद्युत और चुंबकत्व का गहरा संबंध होता है, इसका पता सर्वप्रथम मैक्सवेल ने लगाया था। खाद्य ऊर्जा को हम कैलोरी इकाई में माप सकते हैं। आता है हाइड्रोजन बम न्यूक्लियर फ्यूजन, मतलब नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर कार्य करता है, बहुत पूछा जाता है, याद रखिएगा। जो हाइड्रोजन बम है वो किस पर, ये नाभिकीय संलयन पर। आता है रैम का आशय क्या होता है, फुल फॉर्म तो रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है। और रोम का अर्थ क्या होता है, वो होता है random sorry read only memory.
आगे एक बाइट में कितने बिट होते हैं? तो ये आठ बिट्स होते हैं। और एक निबल में कितने बिट होते हैं? ये चार बिट, बहुत पूछा जाता है। एक निबल में चार बिट और एक बाइट में आठ बिट, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। सिलिकॉन एक सेमीकंडक्टर है, इसका प्रयोग जो कंप्यूटर के चिप होते हैं उसको बनाने में यूज़ होता है। विद्युत ऊर्जा का प्राकृतिक स्रोत नहीं है कौन-कौन? तो ये लकड़ी, कोयला, सूर्य ऊर्जा के प्राकृतिक स्रोत, इन सब में मतलब ये विद्युत ऊर्जा के स्रोत नहीं है। फिर आता है रमन इफेक्ट क्या होता है? इसके लिए 1930 में भौतिकी का नोबेल मिला था किसको? चंद्रशेखर वेंकट रमन को, जिसको हम सी वी रमन भी बोलते हैं, याद रखिएगा। 1930 में, 1928 में इन्होंने ये सब कुछ कंप्लीट किया था और 1930 में इनको नोबेल पुरस्कार मिला था दो साल बाद। इसी प्रभाव किसके? रमन इफेक्ट की वजह से ही ये 28 फरवरी को हम राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाते हैं, ठीक है। फिर आता है रेडियो कार्बन सी चौदह का प्रयोग किसी पदार्थ के आयु का निर्धारण करने में किया जाता है। फिर आता है वायु का प्रभाव, वायु का प्रवाह उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब की ओर होता है, बहुत पूछा जाता है, याद रखिएगा। जो वायु का प्रवाह होता है वो उच्च वायु दाब से लेकर निम्न वायु दाब की ओर चलता है, ठीक है। आगे वॉशिंग मशीन किस पर कार्य करती है? तो ये अपकन-, अपकेंद्रण के सिद्धांत पर, मतलब ये केंद्र से बाहर की ओर चलती है, ठीक है। जब आप मशीन में, वॉशिंग मशीन में पानी डालेंगे और कपड़े डालेंगे तो आप देखते होंगे ये केंद्र की तरफ नहीं चलती है, ये ऐसे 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 बाहर की तरफ को चलती है, बाहर की तरफ पानी फेंकती है, है ना, उससे याद रखिए। आगे 1614 में जॉन नेपियर ने लघु गणक की संकल्पना की। आता है ऑक्सीजन की खोज 1774 में जोसेफ प्रीस्टले ने की थी। किसने? जोसेफ प्रीस्टले ने की थी। मानव निर्मित प्रथम उपग्रह स्पुतनिक फर्स्ट था, ये किसका था? ये रूस का था। अच्छा, हमें ये बताइए इससे कौन गया था? बताइए इससे कौन गया था? आता है क्रोनोलॉजी विज्ञान की वह शाखा है जिसमें समय की अवधि का अध्ययन किया जाता है। किसका? समय की अवधि का। डाल्टन ने परमाणु सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। फिर आता है समुद्र की गहराई किससे मापते हैं? फैदोमीटर से, अभी पीछे पड़ा है। ये किसके बराबर होता है? ये छः, छः फीट के बराबर होता है, ठीक है। फिर आता है नॉटिकल मील समुद्री दूरी मापने के लिए होता है। देखिए नॉटिकल मील है समुद्री दूरी मापने के लिए, लेकिन समुद्र की गहराई मापने के लिए क्या है? ये फैदोमीटर है। पृथ्वी के नज़दीक वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी होती है? ये क्षोभमंडल होती है। प्रथम अंतरिक्ष यात्री कौन था? ये यूरी गागरिन था। ये 12 अप्रैल 1961 को वोस्टॉक स्पेस से अंतरिक्ष में गए और अंतरिक्ष में एक घंटा 48 मिनट तक ये रहे थे, ठीक है। फिर आता है जापान पर प्रथम परमाणु बम कब गिराया गया था? ये 1945 में गिराया गया था, ठीक है, जापान में, ठीक है। पहले हिरोशिमा में गिराया गया था 6 अगस्त में और फिर नागासाकी में गिराया गया था 9 अगस्त 1945 में।
प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? ये राकेश शर्मा थे। फिर चांद पर आदमी को ले जाने वाले स्पेस शटल का नाम क्या है? ये अपोलो सेकेंड है। आगे आगे भारत द्वारा चंद्रमा पर भेजे गए पहले यान का नाम क्या था? ये चंद्रयान फर्स्ट था। फिर ब्रह्मांड का अध्ययन क्या कहलाता है? ये कॉस्मोलॉजी कहलाता है। तो यहाँ से हमारे जितने भी फिजिक्स से क्वेश्चन बन सकते थे तो वो हमने कम्प्लीटली पढ़ लिया है, ठीक है। तो अगर आपने इसके पहले की जो कंप्लीट मैराथन नहीं देखी है, हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर आपको लिंक प्रोवाइड करवाए दे रहे हैं, तो आप वहाँ से जाकर सारी सारी क्लासेस जो वन वन वीडियो वाली हैं आप आराम से देख लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।